कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो बेवक मौत को भी बुदल रहे हैं इतना खुन देखके लगता है, इसे बड़ी बेहरमी समा रहा है सर, ये खुन उसका नहीं, हमारे लोगों के केसे ना होद पिक्चर में कोई एक होता है तुझे देखकर मुझे आईसा ही लगा, और हीरो, नाइफ लॉडिर . . . है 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 अज़ा दो फिर फिर नहीं है नहीं है हग दोगे तो रामायन शुरू होगी, चीलोगे तो महाबारत, फैसला तुम्हे करना है, रामायन के महाबारत आएंगा से मेरे खिलाफ बगावत की काट डालूंगा केजियब कैसे एक हजार करोन रुपए की कमाई करेगी? इस्टार यस की फिल्म केजियब की दूसरी किस्त रीज हुए तीन दिन हुए है, लेकिन कमाई के मामले में फिल्म ने बड़ी बड़ी फिल्मों को पानी भरने पर मजबूर कर दिया है एक तरफ लोग फिल्म की तारीफ के पुल बांते नहीं ठक रहे हैं, तो दूसरी तरफ फिल्म कमाई के मामले में लगातार नए रिकार्ड्स बना रही है दो दिन में फिल्म के हिंदी वर्जन ने ही सिर्फ सो कौन रुपए से ज़्यादा की कमाई कर डाली है वहीं गलोबल कलेक्शन की बात करें तो फिल्म अब तक 290 करों रुपए की कमाई कर चुकी है कमाई के मामले में केजियाब की बल्ले बल्ले हो रही है इस्टार यस की केजियाब 2 ने रिलीज के पहले दिन से ही करामात करना शुरू कर दिया पहले दिन 53.95 करों रुपए की कमाई की और दूसरे दिन 46.79 करों रुपए की कमाई कर डाला टेट पंडित तरन आदर्स ने फिल्म की जवरदस्त कमाई के बारे में ट्वीट करते हुए बताया केजियाब 2 की सुनामी फिल्म बाववली 2 और दंगल से भी बेहतर प्रफाम करती नजर आ रही है दरसर फिल्म का मुकाबला किसी और से नहीं खुश से ही है फिल्म के हिंदी वर्जन ने पहले दिन उतनी कमाई कर डाली है जितनी इसके पिछले पार्ट की लाइफ टाइम कमाई है केजियाब 1 के हिंदी वर्जन का लाइफ टाइम बिजनेस 44.09 करोन का था KGF2 के हिंदी वर्जन ने पहले दिन 53.95 करोन की कमाई कर डाली है ये कमाल की ओपनिंग है फिल्म ने इंडिया भर से पहले ही दिन 134.50 करोन का बिजनेस कर लिया है और इस तरह से KGF2 अब तक की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली फिल्म बन गई है KGF2 दुनिया भर में 10,000 से भी ज़्यादा स्किन्स पर रिलीज हुई है फिल्म नार्थ इंडिया में 4400 और सौथ इंडिया में 2600 स्किन्स पर दिखाई जा रही है साथ ही ओवर्सीज मार्केट में भी लगभग 4000 स्किन्स पर फिल्म रिलीज हुई KGF2 के लिए लोगों की दिवान की गजब खास दोर से तमिल लाड़ु में वहाँ पब्लिक दिवान पर आधी रात के बाद भी फिल्म के शो दिखाए जा रहे है फिल्म के टिकट की भारी दिवान चल रही है कई जगा थेटर मालकों ने सुबा 6 बजे से सो दिखाना सुरू कर दिया जनता का इतना जुनून देखते हुए टेट पंडित अंदाजा लगा रहे हैं कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर कलेक्शन का नया इतिहास लिखेगी और ये भी कहा जा रहा है कि ये फिल्म कम से कम एक हजार को रूपे का बिजनिस करेगी केजियप चैप्टर टू रिलीस से पहले ही सुपर हिट फिल्म कैसे बन गई और इस फिल्म की कहानी क्या है बाहु बली और 2.0 का रिकार्ट कैसे तोड़ने जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराथ के फिल्मी गलियारे में 2018 के दिसंबर में एक फिल्म आई इसका फुल फॉर्म हुआ कोलार गोल्ड हिल्स करनट सिनेमा इतिहाद की सबसे सफल फिल्म आल टाइम वर्ड वाइट कलेक्शन 250 करोण के पार हिंदी में डब होकर रिलीज होने वाली फिल्मों में बाहवली फ्रेंचाइजी और 2.0 के बाद तीसरी सब ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म इंट्रेस्टिंग बात ये है कि ये सारी अचीब में कहानी के एक टुड़े को मिली है आधी कहानी अभी आना बांकी जिस फिल्म में बची हुई कहानी दिखाई जाएगी उसका नाम होगा केजियाफ चैप्टर 2 केजियाफ के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स ने अपना एक छत राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गरुणा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था रौकी यानि की राजा कृषण प्याब बैर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने की कारण मर गई लेकिन उसने मरते समय अपने वेटे से बचन लिया कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा रौकी इनी चीजों की तलास में मुंबई आया और जल्द ही रौकी भाई नाम का एक डौन बन गया उसका बड़ा होता नाम देखकर कोलार खान को हत्याने के लालची लोग उसे गर्वडा को मारने के लिए सुपारी देते पहली बारे में फेल होने के बाद रौकी गर्वडा को उसके गढ़ में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है। पहले फिल्म यहीं खत्म हो गई। अधीरा गर्वडा का चाचा है। सोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधीरा को नजर अंदाज कर अपनी विमारी के बाद खान को समχालने की जिम्मेदारी गर्वडा को सौन देता है। इस बाद से अधीरा नरास। फिल्म के पहले हिस्से में अधीरा का कई जगा जिक्र आता है। जिसमें उसे बहुत ताकतवर और कूर बताया जाता है। रौकी के हाथों गरवा की हत्या के बाद अब अधिरा की नजर भी खान पर है। दूसरी और रौकी भी उस खान पर अपना कबजा चाहता है। इससे उसे बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास पाकत होगी। मतलब वो अपनी मा को दि अधिकार करना चाहिए। पहले फिल्म में सिर्फ गरवा को मारने की कहानी दिखाई गई थी। इसकी आगे क्या होता है और फाइनले कहानी कहां पहुंसती है। ये हमें फिल्म के दूसरे हिस्से में देखनी को मिलेगा। लेकिन यहां मेन लड़ाई अधीरा और रौकी के बीच है। इस फिल्म में कन्नट फिल्मों के सुपरस्टार यस अपने रौकी के किरदार को आगे बहाएंगे। और कहा जा रहा है कि ये फिल्म बाह बली और 2.2 से भी बड़ी फिल्म साबित हो और बॉक्स आफिस पर कम से कम 3,000 कौन रूपए का बिजनिस करेगी। किसी को मारा तो, पोलिस ढूबड़ेगा। पोलिस वाले को है मारा तो, तुमारे जैसा डॉब डॉबड़ेगा। तेरी कुमार मिल गया रिस साथा। अरे वो नहीं, मेरा बेटा कहा है। तुमारा बेटा, उसके सामने ही है। अरे बिस्टो लगशे शिरो भीजें का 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 बिस्स रहीं झाल कुदरत का करिश्मा तो देखो उस रात दो गट्टाए होई KGF भी बिल गया और वो भी बैदा हो गया काल काव करने विनाज महां काल आ गया वो क्या इतना बड़ा गैंग्स्टर था गैंग लेकर आने वाले होते हैं गैंग्स्टर वो अकीला आता था मॉन्स्टर तो और कुछ उसे आती आने में अतीरा जब तक गरूडा जिन्दा है मैं इस कद्धी के बारे में सोचूंगा भी नहीं फैंग्स के बीच सुपरस्टार यस के फिल्म केजब के दूसरे पार्ट को देखने का उस्साह बरकरार है। और इस फिल्म में उनका एक डैलाक सबसे बड़ा योधा मा होती है। आज भी लोगों की जुवान पर रहता है। हाल ही में यस ने एक इंटर्व्यू के दौरान फिल्म केजब टू के बारे में कई खुलासे किये। फैन स्रीज के अगले चैप्टर के खुलने का इंतजार कर रहे हैं। यस ने फिल्म केजब टू के बारे में बात करते हुए कहा कि ये पहले से ज़्यादा धहमाकेदार होगी। उन्होंने बताया कि केजब टू बड़े पैमाने पर रिलीज होने जा रही है। यदि आपने केजब वन देखा है तो आपको इस बात का अंदाजा होगा कि ये किस तरह की फिल्म है। फिल्म को देखने में केजब वन से पांच गुना ज़्यादा मज़ा आने वाला है। अगर फिल्म केजब की कहानी की बात करें तो ये एक ऐसे बच्चे की कहानी थी जो मुंबई की सांकोर पर पला बढ़ा है और कुलार की सोनी की खानों तक अपना सफर तै करता है। रॉकी की मा उससे कहती है की तू कैसे जिएगा मुझे नहीं पता। लेकिन जब मौत आये तो दुनिया का सबसे ताकतवर और अमीर बनकर मरेगा तू। मुवीज में बैक्ग्राउंड मुजिक का बहुत बार रोल होता है और ये फिल्म के टूटे वोए हिस्सों को आपस में जोडता है। जैसे इस फिल्म में मा बेटे के रिष्टे वाले सिंस में आप केवल बैक्ग्राउंड थीम पर से ही इमोशनल हो जाते हैं। कई जगा भौन की सिमेट्रोग्राफी देखते ही बनती है। माइनिंग वाले और पचास से असी के दसक वाले सेट्स भी विसालकाय और अच्छे हैं। केजिय फौन में ज्यादा तर वान लाइरन डायलाक यूज किये गए हैं। जैसे सोने के गुल्लक को चिलर बटोडने के लिए नहीं रखा जाता। हाथ में मचली लेकर मगर मचली को खिलाने जा रहे हैं। मूवी में अनन्द बक्सी के गीत का एक नया वर्जन डाला गया है गली गली में फिरता है तू क्यों बनके बन जा रहा है इसी तरह का गाना इस बार भी डाला जा रहा है अगर फिल्म को गाउर से देखें तो फिल्म में मावाला इमोशन भी है रोमांस वाला भी, गरीबी वाला भी और मजबूरी वाला भी लेकिन इस बार केजियप चैप्टर 2 में एक्षन पर सबसे ज़्यादा जोड़ दिया गया है खास करके क्लाइमेक्स सीन में जहां पर संजय दत यानि के अधीरा और रौकी के बीच लड़ाई होती है केजियप 2 में जो यस किरदार निभा रहे हैं वो एक गैंग्स्टर के रियल जीवन से प्रभावित है गैंग्स्टर राउडी थंगम के जीवन से लिया गया है जिसका 1997 में पुलिस ने इंकाउंटर कर दिया था लेकिन केजियप के डारेक्टर परसांथ नील ने अपने एक इंटर्विव में इसे इंकार कर दिया था प्रंत केजियप के पोस्टर में दावा किया गया था कि केजियप एक सची कहाने पर अधारी था उस समय की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार थंगम को खुख्याद चंदन तसकर के बाद दूसरे अस्थान पर माना जाता था और उसे बीरप्पन जूनियर करार दिया गया था थंगम को अस्थानिय लोगों का समर्था मिलता था क्योंकि वो विरप्पन की तरह एक रॉविन हुट के रूप में जाना जाता था जब थंगम की मिर्थ्य हुई तो वो केवल 25 वर्स का था केजियप के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स में अपना एक छत्र राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गरुणा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था रौकी याने की राजा किशप प्या बैर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने के कारण मर गई थी लेकिन उसमें मरते समय अपने बेटे से बचान लिया था कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा और जल्द ही रौकी भाई नाम का एक डॉन बन गया उसका बड़ा होता नाम देख कोलार खान को हत्याने के लालची लोग उसे गरुणा को मारने के लिए सुपारी देते हैं पहली बारे में फेल होने के बाद रौकी गरुणा को उसके गर्ण में यानी खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है पहली फिल्म यहीं खत्म हो गई। अधिरा गरुणा का चाचा है। शोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधिरा को नजर अंदाज कर अपनी बिमारी के बाद खान को सम्हाले के जिम्मेदारी गरुणा को सौप देता है। इस बात से अधिरा नारास्त। फिल्म के पहले पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास ताकत होगी मतलब वो अपनी मा को दिये हुए बचन को पूरा करने के लिए ये सब कर रहा है सारी ट्रसल उस खान को लेकर है इसलिए के जिब टू में रॉकी और अधिरा आमने सामने होंगे साथ में कई और खिलाड़ी होंगे जो कोलार गोल माईन पर अधिकार करना चाहते है पहले फिल्म में सिर्फ गरुणा को मारने की कहानी दिखाई गई इसके आगे क्या होता है और फाइनली कहानी कहां पहुंचती है यह हमें फिल्म के दूसरे हिस्से में देखने को मिलेगा लेकिन यहां में लड़ाई अधिरा और रॉकी के बीच है KGF 2 में रिना के करेक्टर पर भी फोकस किया गया है KGF 2 रिलीज भी नहीं हुई और KGF 3 की चर्चा होने लगी है तीन सो रुपे लेकर घर से भागने वाला लड़का कैसे देने जा रहा है बाहु बली को टक कर यश का असली नाम क्या है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गरीमा तोमर आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में फादर्स जे के मौके पर KGF के डाइरेक्टर प्रशांत नील से एक फैन ने पूछा एनिफिंग अबाउट रॉकी फादर तो KGF के डाइरेक्टर ने विद बिग स्माइल हैश्टाग KGF चैप्टर 3 लिखकर फैन को खुश कर दिया यानि कि KGF के डाइरेक्टर ने KGF 3 की तरफ इशारा किया है जी हाँ बनाने का विचार कर लिया है और उनके इस रिप्लाई से ये भी साफ हो गया है कि KGF 3 में रॉकी के फादर की स्टोरी दिखाई जाएगी KGF स्टार यश कन्नट फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टार है KGF चैप्टर 1 की सफलता के बाद यश ने दुनिया भर के लोगों को अपनी और आकरशिप किया ये एक्टर बॉलिवुड के हिरोस तक पर भारी पड़ गया अब बेसबरी से बड़े पड़े पर KGF चैप्टर 2 देखने का इंतजार कर दे हैं लेकिन दर्शकों को फिलहाल और इंतजार करना होगा क्योंकि कोरोना वाइरस के कारण सब चीजे रुकी हुई हैं लेकिन इस बीच यश के बारे में एक रोचक किस्सा जानने को मिला है जिसमें पता चला कि वो मात्र 300 रुपिय लेकर घर से भागे थे रॉकिंग यश ने इंटर्व्यू के दौरान बताया मैं अपने घर से भाग गया जब मैं बैंगलूर आया तो जैसे ही वहाँ पहुँचा मैं डर गया इतना बड़ा डराने वाला शहर लेकिन मैं हमेशा से आत्म विश्वास से भरपूर लड़का था मैं संगर्श करने से डरता नहीं मेरे पास सिर्फ 300 रुपिय थे जब मैं बैंगलूर पहुँचा मुझे पता था कि अगर मैं वापस चला आया तो मेरे माता पिता मुझे कभी भी यहां लोटने की अनुमती नहीं देंगे मेरे माता पिता ने मुझे एक ultimate दिया मैं एक अभिनेता के रूप में अपनी किस्मत आजमाने के लिए स्वतंत्र था लेकिन उसके बाद अगर यह नहीं हुआ तो मुझे वही करना पड़ेगा जो वो कहें उन्होंने आगे खुलासा किया कि उन्होंने सोचा था मैं वापस आओंगा मैंने theater करना शुरू कर दिया कोई सोभाग्य से मुझे theater करने के लिए ले गया मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था मैंने backstage पैसे बनाना शुरू किया चाय से लेकर पूरा सब कुछ शुरू में मैंने कननट फिल्म इंडस्ट्री में प्रवेश करने के लिए एक director को भी assist किया था जबकि मैंने theater किया मैंने बहुत यात्राएं की स्टेज पर मेरा पहला appearance लोगों ने notice किया था वहीं यश का असली नाम क्या आप जानते हैं नहीं जानते होंगी इसलिए हम बता देते हैं इसमें क्या tension लेने की बात है यश का असली नाम है नवीन कुमार वेल अभी तक तो दर्शक KGF 2 देखने के लिए excited थे लेकिन इस ख़बर के बाद वो KGF chapter 3 के लिए और भी जादा excited हो गए है अब तो शायद audience यहीं चाहेगी कि हमें दोनों पार्ट एक साथ ही देखने को मिल जाए लेकिन वक्त तो लगेगा अभी तो सिर्फ उन्होंने एक statement दी है कि हाँ KGF 3 बनेगी जरूर क्योंकि जहां दबिक बुल को अभिशेक बच्चन के करियर की वापसी फिल्म मान सकते हैं जिसका नजारा फिल्म के पहले पोस्टर से देखा जा सकता है स्टॉक मार्किट को प्रभावित करने वाले ब्रोकर हर्शद महता की भूमिका में वो नजर आनने वाले हैं जिसने 1990 दशक के दोरान भारती अर्थ विवस्ता को हिला कर रख दिया था अभिशेक बच्चन के करियर की सबसे दमदार फिल्म की बात की जाए तो वो गुरू होगी और ठीक इस बार भी अभिशेक अपने गुरू वाली भूमिका में ही दिखाई देंगे तो ऐसे में इस फिल्म पर सब की नजर बनी हुई है तो दूसरी और कंणर सूपस्टार की KGF ने अपने स्टार्डम को हिंदी सिनेमा में इस कदर बैठा लिया है कि फैंस KGF 2 का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं और इस बार तो वैसे भी पहले से जाद अदंदार एक्शन देखने को मिलने वाला है फिल्म में यश के साथ-साथ फिल्म में इस बार श्री निधी शेटी भी मुख्य भूमिका में नजर आएंगी साथ ही संजदत फिल्म में आदीरा की भूमिका में दिखाई देंगे जब से संजदत का इस फिल्म से नाम जुड़ा है तो हिंदी सिनेमा में और भी जादा दबदबा हो गया है इस फिल्म का वहीं अगर बात करें कि भारत में कोईला उध्योग का पालन कब हुआ तो आपको बता दें कि वानीचे कोईला खनन का इतिहास लगभग 220 वर्ष पुराना है जिसकी शुरुवात दामोदर नदी के पस्चिमी तड़ पर स्थित रानीगंज कोल फिल्ड में इस्ट इंडिया कंपनी के मेसर सुमनेर और हिटली द्वारा 1774 को की गई थी और ये हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि केजिये फिल्म कोल फिल्ड पर ही आधारिट फिल्म थी जिसकी कहानी ने लोगों को काफी आकरशित किया और आगे क्या होगा ये जानने के लिए लोग कबसे KGF चैप्टर 2 का इंतिजार भी कर रहे हैं अपने देखा होगा कि इस फिल्म में हर कोई अमीर बनना चाहता है ऐसे वाला बनना चाहता है लेकिन असल जिंदेगी में भी अपराद की दुनिया में कहीं ऐसे गैंस्टर्स और डोन हैं जो अपने इस खतरनाक पेशे के जरिए अरभपती बन चुके हैं तो आज हम आपको ऐसे ही टॉप 6 गैंस्टर्स के बारे में बताएंगे जिसमें 1993 मुंबई बम हमले का मास्टर माइड दाउद इब्राहिम का नाम भी शामिल है दाउद का नाम इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर आता है आपको बता दें कि भारत के Most Wanted अपरादी और Underworld Dawn दाउद इब्राहिम के पास कुल 670 करोर डॉलर की संपत्ती है भारत सरकार की तरफ से इसके उपर इनाम भी घोशित किया जा जुका है अभी दाउद के पाकिस्तान के कदाची शेहर में होने की खबर है फिल्हाल दाउद 63 साल के हो चुके है हाल ही में एक अंग्रेजी अखबार ने उनकी बुढ़ापे की तस्वीर को भी जारी किया था लेकिन अमाडो केरिलो फैंटर्स 1997 में दुनिया का सबसे अमीर डॉन था जिसकी संपत्ती 25 बिलियन डॉलर आंकी गई थी अमाडो को हवा का राजा भी कहा जाता था क्योंकि ये अपना सारा ड्रक्स का व्यापार खुद के हवाई जिहाद से करता था अमाडो बड़े स्तर पर कोलंबिया के तसकरों की मदद करता था अपने बॉस की हत्या के बाद ये गैंग को सरगना बना वहीं बताया जाता है कि प्लास्टिक सरजरी के दोरान ही इनकी मौत हो गई थी वहीं इस लिस्ट में एक और नाम आता है एंथनी सालेर नो इसको फैट टोनी के नाम से भी जाना जाता था ड्रक्स के कारुबाल के कारण इसने अकूद संपत्ति बनवाई जिनेवा से तालूक रखने वाले इस शक्स को 1988 में गिरफतार कर लिया गया था और बाद में 70 साल कारावास की ज़द सुनाई गई 1930 में ड्रक्सहीत अवेद शराब, जुआ और माना तसकरी के कारोबार में अलकपोन की तूती बोलती थी इसने इस कारोबार में अकूद संपत्ति अर्जित की हालांकि उसका पैसा और सरकार से संबंद भी गिरफतार होने से रोक नहीं सके और गिरफतार होने के बाद इसका कारोबार पूरी तरह से समाप्थ हो गया तो वहीं 70 के दशक में एक लेडी डॉन का भी काफी जलवा रहा है 70-80 के दशक में ग्रिसेला ब्लानको नामक महिला डॉन का अमेरिका के मियामी परराज था वो भी ड्रग के कारूबार में लिफ्ट थी और ये कोलंबिया से पूरे देश में ड्रग की सप्लाई करती थी और उस दोर में इसकी संपत्ती 80 मिलियन डॉलर की थी तो वहीं एक ऐसा भी शक्स था जो धर्ती का सबसे अमीर डॉन था एक समय में कोलंबिया का कुख्या डॉन पोबलो एसकोबार दुनिया का सबसे बड़ा अरबपती शक्स था इसकी कुल संपत्ती 3,000 करोड डॉलर के करीब थी पोबलो एसकोबार को कोकीन की दुनिया का सबसे बड़ा बादशा माना जाता है अपने दौर में पोबलो दुनिया की करीब असी फिस्दी कोकीन अकेले सप्लाई करता था दिसमबर 1993 में पोबलो की पुलिस एनकाउंटर में हत्या हो गई थी तो अब देखना एकसाइटिंग रहेगा कि KGF चैप्टर 2 में क्या इन सभी किरदारों से इंस्पाइड होकर कोई किरदार रखा जाएगा वही दो-दो बड़ी-बड़ी फिल्मों का क्लैश भी होने जा रहा है अज़देवगन यश से टकराने जा रहे हैं तो क्या धमाका होने वाला इस बार बॉक्स ओफिस पर इसका सभी को वेसबरी से इंतिसार रहेगा आपको क्या लगता है यश और अज़देवगन में से इस बाजी को कौन जीतेगा क्या संजदत बनने जा रहे हैं केजी फ चैप्टर 2 के अधीरा संजदत की वो पांच फिल्में जिसमें उन्होंने खलनायक की भूमिका को निभा कर दी बॉलिवुड को मिसाल और वो कौन सा एक्टर है जिसे दिया जा चुका है विलन आप दा इयर का अवार्ड संजदत की बात करें तो वो एक ऐसे परिवार में पैदा हुए थे जहां से अभीने करने की कला उन्हें विरास्त में ही मिली थी इसकी वज़े से उनकी रूची फिल्मों के प्रती और अधिक हो गई थी और उन्होंने अपनी फिल्मों में हीरो का किरदार निभाने के साथ साथ एंटी हीरो की भी भूमिकाएं अदा की है और उनके इस किरदार को भी दर्शकों से खूब सराना हासिल हुई थी 1993 में उनकी एक फिल्म आई थी खलनायक जिसको शुभास गई ने डिरेक्ट किया था इस फिल्म में संजर दर्थ और माधुर दिक्षित की गजब की केमेस्ट्री देखने को मिली थी इस फिल्म में कुछ अलग करने के लिए संजर दर्थ ने अपनी एक्टिंग पर तो मेहनत की ही थी साथ ही उन्होंने अपने लुक को भी बदला था इसके लिए उन्होंने कानों में बालिया पहनी, सर पे ठोपी, एक आंक पर काला कपड़ा बांधा और दाड़ी मूच्छे भी वड़ाई थी और इस फिल्म में जो उन्होंने खलनायक की भूमी का निभाई वो आज भी निसाल बनी हुई है वही उनकी दूसरी फिल्म है, 1999 में आई वास्तव, जिसे महीश मांजरेकर ने डेरेक किया था और वास्तव में इस फिल्म में संजेद अधिक अलग ही लुक में नजर आये इस फिल्म में उन्होंने सफेद कुर्टा पजामा और माथे पर बड़ा सा लाल तिलक लगाया और जिसे देखकर ही लोगों में फिल्म के लिए उत्सुपता काफी जादा हद तक बढ़ चुकी थी फिल्म में निभाय गए अपने किरदार से उन्होंने लोगों को इतना प्रभावित कर दिया था कि लोग उनके बोलने का तरीका उनका स्टाइल तक कॉपी करने लगे थे उनकी अगली फिल्म है 2004 में आई मुसाफिर इस फिल्म को संजर गुपता द्वारा डेरेक्ट किया गया था इस फिल्म में संजर दत ने अपने लुक को बदलने के लिए लेजर कट बियर्ड रखी थी और साथ ही साथ हाथ में सिगार और आखों पर फैंसी गॉगल्स के साथ वो नजर आये थे जिसके बाद उनके इस अंदाज को भी हर किसी ने कॉपी किया तो वही 2009 में आई उनकी फिल्म प्लान इस फिल्म को हरदे शेटी ने डिरेक्ट किया था और इस फिल्म में संजू बाबायानी की संजदत एक बार फिर डॉन के किरदार में नजर आये थे इस फिल्म में उन्होंने अपने लुक के लिए एक लाइन वाली छोटी सी दाड़ी रखी साथ ही बालों में कलर भी किया था या फिर यू कहीं कि उन्होंने जिस भी फिल्म में आज तक खलनायक की भूमिका निभाई है उन्होंने अपने लुक पर काफी जादा ध्यान दिया है और 2012 में आई उनकी अगनीपत को तो कौन भोल सकता है अगनीपत को करन जोहर ने डिरेक्ट किया था और ये 1990 में आई अमिताब अच्चन की फिल्म अगनीपत का रिमेक थी जिसमें रितिक रोशन प्रियंका चोपरा और संजय दत मुख्य भूमिका में नजर आये थे फिल्म में संजय बाबा ने अपने किरदार को कुछ अलग दिखाने के लिए अपने लुक्स पर बहुत महनत की थी जैसा कि हमने पहले भी कहा कि वो अपने लुक को लेकर काफी जादा महनत करते हैं उन्होंने फिल्म के लिए अपना सिर मुडवा लिया था यहां तक कि उन्होंने अपनी बोहें भी हटवा दी थी जेहां साथ ही हाथों में धे सारे बड़े बड़े टैटूज भी बनवाए थे और उनके इस फिल्म में निभाय गए खलनाय के रोल को डैनी डिन जॉंगपा के साथ भी कमपेर किया गया था डैनी डिन जॉंगपा की बात करें तो अपने दौर के स्टाइलिस्ट विलन रहे हैं जिनके काम को हर किसी ने सराहा था डैनी डिन जॉंगपा ने घातक, खुदागवा, सनम बेवफा, अगनी पत, काला सोना जैसी फिल्मों में सफलतम फिल्मों में विलन का जबरदस रोल अदा किया था तो अगनी पत में भी संजदत ने निभाया जबरदस्त खलनाय का रोल जिसमें उनका जो किरदार था काचा चीना का वो हर किसी ने बेहद पसंद किया था लेकिन आपको बता दें कि एक खुशकबरी है वो आ रहे है यश्की फिल्म में जी हाँ आपने यश्की केजी अफ चैप्टर वन में फिल्म की एंडिंग में देखा होगा कि एक विलन अपनी पीट किये खड़ा है लेकिन उसका चेहरा नहीं दिखाई दे रहा है तो दोस्तों जब ये फिल्म पूरी तरह से पैन इंडिया बन ही चुकी है और एक बहुत बड़े पैमाने की फिल्म बन चुकी है तो ये एक अच्छा मूव रहेगा जब इसमें एक नौर्थ इंडियन एक्टर को मिलाया जाए और जिससे कि ये फिल्म लगने वाली है कि पूरे भारत को एक साथ लेकर चल रही है फरान अक्तर और रिते शिद्वानी इसको मिलकर इंफ्लेंस कर रहे हैं और संजगत का नाम है सबसे आगे क्योंकि पहले पार्ट के अकॉर्डिंग एक महान खलनायक आने वाला है जो यस जैसे एक शेर के साथ टकराएगा और अब शेर के साथ कोई महमना तो नहीं टकरा सकती तो आवश्यक होगा कि किसी ऐसे कलाकार को लाया जाए जो उनकी टकर का हो क्योंकि दोस्तो एक एक्टर और उनका केरेक्टर इतना स्ट्रॉंग होना चाहिए कि लगे कि सच में कांटे की टककर है क्योंकि विलन भी उतना ही बुलंद होता है जितना की हीरो एक्जामपल के लिए अगर सूपर मैन एक जेब कत्रे को पकड़ता है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन जब वो दूसरे क्रिपलिन से आए हुए इंसान को पकड़ता है जो उतना ही बलशाली है जितना की सूपर मैन तब लगती है दोस्तो कांटे की टककर तब होती है असली लड़ाई तब आता है मज़ा तो ऐसे मिस संजदत की यश के साथ टककर देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है अब अगर बात करें कि वो कौन सा खलनायक है जिसे विलन ओफ ता इयर से भी नवाजा जा चुका है दोस्तों वो कोई और नहीं बॉलिवुड के मशूर खलनायक प्राण है उनके रोल के बारे में तो क्या कहें मतलब अपने दौर में उनका इतना खौफ था कि उनके पास चाने से भी हर कोई डरता था और इनको 2000 में विलन ओफ ता इयर के रोल से भी नवाजा जा चुका है अगर प्राण की बात करें तो उन्होंने मधुमती, अमरक, बरैंथनी, जन्जीर और जिस देश में गंगा बहती है फिल्मों में जबरदस्त खलनायक की भूमिका अदा की है तो दोस्तो आपका फेवरिट खलनायक कौन है और आप की एजीएफ चैप्टर टू में यश और संजेदत की टककर को लेकर कितना एक्साइटिड है अपना जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं साथी साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज केजिएफ चैप्टर टू की कहानी क्या है ये फिल्म कब रिलीज होगी और फिल्म का ट्रेलर कब रिलीज होगा बॉलिवुड के दो नाम सामने आए हैं केजिएफ चैप्टर टू में संजेदत और रवीना टंडर इनका role क्या होगा KGF chapter 2 में यश के पास कितने करोड की property है और इन्होंने कितनी hit film में दी हैं और कितनी flop KGF chapter 1 रिलीज होने के बाद इनकाम tax ने डारेक्टर के घर पे, प्रोड्यूसर के घर पे और एक्टर के घर पे क्यों रेट मारी आईए जानते हैं हेलो दोस्तो मेरा नाम है अंकेत और आप सभी का स्वागत है बॉलिग्राड स्टूडियो के नए वीडियो में दोस्तो अगर आपके मन में film से related कोई भी सवाल है तो आप हम से पूछ सकते हैं आपको एक घंटे के भीतर ही reply मिल जाएगा तो आज हम बात करने वाले हैं के जिएफ चैप्टर टू के बार में प्रभास की बाहूबली के बात से ही साउथ फिल्म इंडस्ट्री काफी सुर्ख्यां बटोर रही है अभी बाहूबली का माहोल ठंडा हुआ ही नहीं था की एक और फिल्मागी साउथ की तरब से यश्च के फिल्म के जिएफ इस फिल्म का पहला पार्ट काफी सफल रहा सफल होने के बाद मेकर्स इसके दूसरा पार्ट बना रहे हैं और कहा जा रहा है कि इस फिल्म में यानि की चैप्टर टू में बॉलिवुड के कुछ नामी कलाकार शामिल होंगे, नाम सामने आया है संजेदत का और रवीना टंडन का, हाला कि अभी तक संजेदत और रवीना टंडन ने हामी नहीं भरी है फिल्म के लिए, या कोई UK की officially announcement नहीं हुई है, जिन लोगों को KGF के बारे में या chapter 1 के बारे में इन्होंने अभी तक सिर्फ दो फिल्में ही डिरेक्ट की है, पहले जो है KGF chapter 1 और दूसरी मतलब इससे जो पहले डिरेक्ट की थी वो थी उग्रम, वो अल्रेडी ब्लॉकबस्टर फिल्म थी, प्रसान नील को बेस्ट जबूदेंट डिरेक्टर और बेस्ट डिरेक्टर का अवर्ड मिल चुका है, फिल्में जो लीट रोल प्ले कर रहे थे वो थे यश, इनका असली में नाम है नवीन कुमार गोवडा, यश तो इनका स्टेज नाम था जो कापी पॉपलर हो गया था, बात करते हैं कि इनके पास कितने करोड की प्रॉपर्टी है, तो इनके पास अ बस ड्राइवर का काम करते हैं, बात करें इनके फिल्मों की कि अभी तक इनोंने कितने हिट फिल्में दी हैं या फ्लॉप फिल्में दी हैं, तो अभी तक इनोंने देखा जा तो लगबग 16 या 17 फिल्में की हैं, जनमें से 5 ब्लॉपबस्टर, 2 सूपर हिट, 5 हिट और 2-3 ड्राइवरीज अबव विएवरीज गयी हैं, और फ्लॉप की बात करें तो 1 फिल भी फलॉप गयी है, अब बात करते हैं केजिएफ की कहानी क्या थी? ये कोलार गोल्ड फिल्ड आया कहां से? तो करनाटन में बैंगलूरु से 50 मिल आगे कोलार गोल्ड फिल्ड है, ये भार के तीन किलोमीटर तक नीचे तक खोदा गया था आपको बता दू कि पूरी दुनिया में ऐसे बहुत ही कम ख़दान है जो काफी गहरी होती है लेकिन कोलार गुल्ड उन में से एक है 1880 में या 1890 में एक इंजिनिरिंग कमपनी को काम मिला सोना निकालने का ये ब्रिटिश अरकार की आकरी कोशिश थी क्योंकि इससे पहले भी बहुत सी कमपनी को ये काम दिया गया था लेकिन वो असमर्ट रहे सोना निकालने में खास बात ये है कि ये कंपनी सोना निकालने में काम्याब रही और कोलार के दिन बदलने शुरू हो गये सोना मिलना शुरू हो गया था और साउथ इंडियन सासों के लिए ये इंकम सोर्स बन गया था कई सदियों तब 1902 में यहाँ पर बिजली प्रोवाइट की गई दोस्तों जब भारत का पार्टिशन हुआ था या जब भारत अजाद हुआ था तब इसका रेजिस्ट्रेशन हुआ और इसे एक BGML कंपनी ने लिया शुरू शुरू में तो इंडिया को बहुत फायदा हुआ लेकिन धीरे धीरे फायदा घाटा में बदल गया और एक वक्त ऐसा भी आया 1989 में कि जिस कंपनी ने इसे लिया था वो करज़दार हो गया था जहां पहले 9000 स्टाफ काम करता था यहां पे धटके वो 3000 हो गया था लेकिन धीरे धीरे ये कंपनी पूरी तरह से बंद हो गई 2001 में गौर्णमेंट ने इसको बंद कर दिया था कोलार गोल्ड फिल्ड को लेकिन अभी हाली की बात बताओं तो 2017 में इसका फिर से टेंडर निकला माना जाएरे कि यहां पर अभी भी सोना बचा हुआ है सोना निकल सकता है दोस्तों चाइना के बाद इंडर्या एक ऐसी कंट्री है जहां पे सोनी की सबसे जाद खापत है आप लोगों को पताईए कि होगा हमारे जितनी भी शादिया होती हमारे देश में वहां पे सबसे ज कंट्री में जाता है मतलब कि 6% तक हमारे इंडिया में हैं बात करते हैं आगे KGF चैप्टर 2 की कहानी की की आगी कहानी में हमें फिल्म में क्या देखने को मिलेगा तो जैसा कि हमने चैप्टर 1 में देखा था कि रॉकी यानिकी यश एक बहुत बड़ा आदमी बनना चाहत पूरुट करने के लिए मुंबई आते हैं और गोल्ड की तर्सकरी में जुट जाते हैं देरे-देरे वहाँ उनका बहुत सारा नाम हो जाता है आफ्टर डेट नाम होने के बाद उन्हें मुंबई पर राज करना होता है फिर एंट्री यह होती है ऐस एंड्रू की एस एंड को मारने का बड़ा आधी कौन है गरूरा बैंगरूरू तो पहुत जाते हैं हमारे रौकी वहां जाते हैं उन्हें एक लड़की से प्यार भी हो जाता है साथ में प्यार तो होता रहता है लेकिन वह अपने काम पर भी लगे रहते हैं कि कैसे गरूरा को मारना है गरूरा आता ह जो लाट सिंध था अगर आप लोगों ने नोटीस किया होगा तो जितने भी गरूरा के सैनिक थे उन्होंने तलवार उठा लिया था रौकी को मारने के लिए लेकिन रौकी वहां पे मरता नहीं है जितने भी वहां पे वरकर्स थे या मजदूर थे वो रौकी की पावर बनते हैं और जो गरूरा का मिन बौडिगार था वो भी मारने की कोशिश करता है रौकी को पर रौकी उसे मार देता है अब रोकी के साथ साथ चार और लोग इस कंपनी के मालिक होते यानकी हगदार हो जाते हैं कौन-कौन यह बात आप सभी जानते हैं एंड्रू हो गया कि प्रवार गोल्ड के मालिक हो जाती हैं, लेकिन इंड में से एक जो होता है उसको रोकी बहुत खटक रहा होता है, कौन है वो, कमल वो क्यों, क्योंकि रोकी ने एक गलफरेंड उठा ली थी कमल की, और ये भी एक टैलेंट है कि लड़की कि किसी और की गलफरेंड को उठा लेना आते हैं अपने टॉपिक वे अगर मैं कहूं कि चैप्टर 2 में हमारा रोकी मर जाएगा तो कैसे लगेगा शौकिंग तो है लेकिन सचाई यही है कि रोकी मर जाएगा चैप्टर 2 में कमल जो है वो इनायत-Khalil से हाथ मला लेता है इनायत-Khalil जो गरुड़ा या यूग आधी जैसी लग रही थी वो आर्मी भेजती है तो ये तीनों मिलकर रॉकी पे हमला करते हैं और रॉकी मर जाता है अगर आप लोगों ने नोटीस किया होगा चैप्टर वन में तो कहानी शुरू होती है एक बुक के थूरू जहां पे रॉकी का कोई नामों निशान नहीं था उसमें बताया गया था कि वो अल्रेडी मर चुका है इसलिए तो वो बुक लिखी गई थी तो यहाँ पे स्टोरी आधी तो क्लियर ही हो चुकी है कि रॉकी मर जाता है और पुलार के फिर तीन मालिक चार मालिक हो जाते हैं लेकिन हेड जो होता है वो इनायत बनेगा जहां सामने नहीं आया है बात करते हैं कि इंकम टेक्स ने एक्टर प्रोड्यूसर और डारेक्टर के घर पर क्यों रेड मारी थी कहा जा रहा है कि कोलार फिल्म में जो पैसा लगाया है वो सारा ब्लैक मनी था फिल्म का बज़ट था 80 करोड और यह सारा ब्लैक मनी था इसी सब्सक्राइब कने थे आप बात डूं कि अगर रिलीसडेत की बात करें तो खबरों में आरहे कि यह फिल्म 39 दिसंबर 2019 में रिलीज हो सकता है और अगर वही बात करें ट्रेलर की तो खबर आरे कि ऑक्टूबर में इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज होगा वह भी एक नहीं कई पार्ट्स में दोस्तों आज के लिए बस इतना ही लेते हैं आपसे अलविदा मिलेंगे कल तब तक के लिए थैंक्यू दोस्तों आज हम अपने इस नए वीडियो में बात करेंगे रिलीज हुई फिल्ट के रिव्यू को लेकर दोस्तों मल्टिप्लेक्स के आने के बाद उस तरह की बी ग्रेट फिल्में बनना बंध हो गई जिन में बड़े स्टार्स नजर आते थे 80 और 90 के दशक में इस तरह की फिल्में खूब बनती थी इंसानियत के दुश्मन, मर्द, गंगा, जमना, सरस्वती, बदले की आग जैसी बी ग्रेट फिल्मों का ने केवल बजट बड़ा हुआ करता था बलकि इस पे अमिताब बच्चन और धर्मेंद्र जैसे सितारे भी नजर आते थे 2018 में आस्चर्य जनक रूप से इस तरह की फिल्में फिर देखने को मिली सल्मान खान की रेस्त्री, आमिर खान की ठक्स ओफ इंदुस्तान के बाद कोलार गोल्ड फिर्स, बाहुबली की तरह जहां गरूडा का परिवार, सोने की खदान पर हक जमाने के शडियंत्र रच्ता है तो वही गैंक्स ओफ वासिपुर की तरह फिल्म का मिजाज रखा गया है कोलार में एक अलग ही दुनिया नजर आती है, जहां मजदूरों पर जुल्म कर उनसे काम कराया जाता है और ये जुल्म क्यों किया जाता है, इसका जवाब फिल्म में नहीं मिलता इस फिल्म में लीड रोल निभाया है यश ने यश अपनी रोमैंटिक हीरो की इमेज से बाहर निकलते हुए एक हैवी ड्यूटी एक्शन हीरो के अफ्तार में नजर आते हैं फिल्म का पहला एक घंटा रोकी की छवी को बनाने में खर्च पिया गया है और हर जगह वो मार कार्ट मचाता रहता है सिगरेट का धुआ उड़ाता है और शराप गटकता रहता है स्लो मोशन में उसके कई स्टाइलिश शॉट नजर आते हैं वो स्क्रीन पर नहीं भी हो तो लोग उसकी तारीफ के कसीदे गड़ते रहते हैं नर्देशक प्रशांद नील ने कहानी को सीधे तरीके से कहने के बज़ाये रॉकी की कहानी एक लेखक, टीवी पत्रकार को सुना रहा है फिल्म कई बार फलैश बैक में जाती है कहानी में कहानी सुनाई जाती है क्योंकि ये फिल्म का पहला भाग है इसलिए कई बार दूसरे भाग की जलक दिखाई गई है और ये सब कुछ confusion को बढ़ाता है शायद प्रशांत ने ये जान बूच कर किया है क्योंकि पूरी फिल्म उन्होंने इसी तरह से बनाई है प्रशांत का दूसरा focus action पर रहा है फिल्म में हिंसा की भरमार है हर दूसरे मिनिट मार काट मचती रहती है गाजर मूली की तरह लोगों को काटा गया है हतोडा, चैन, चाकू, रॉट, तलवार, फावडा से खुन बहाने से मन नहीं भरा तो बंदूक और मशीन गन का इस्तिमाल भी किया गया है और दोस्तो एक्शन का ये ओवरडोस, कहानी, स्क्रिप्ट, एक्टिंग पर भी भारी पड़ गया है फिल्म की कलर स्कीम बेहत डार्क है ब्राउन और ब्लैक कब बहुत ज़्यादा इस्तिमाल किया गया है ज़्यादा तर शॉट्स बहुत कम लाइट में शूट किये गए है इस्क्रीन पर ज़्यादा तर समय अंधेरा चाया रहता है बहुत ज़्यादा कट्स लगाए गये है और तीन-चार सेकिंड से ज़्यादा एक शॉट्ट टिकता ही नहीं है वहीं कलाकारों के गैट अब भी इस तरह के हैं कि वो गंदे नज़र आते हैं तो उसो जैसे बेतरतिब लंबे बाल और दाड़ी, काले कपड़े और साथ ही साथ रात में भी आँखों पर काला चश्मा चड़ाय हुए है और ऐसा लगता है कि वो महीनों से नहाए ही नहीं है और ना ही उन्होंने ब्रश किया है पुरी फिल्म को रफ टफ और एक अलग ही लुक प्रशान ने दिया है निस्चित रूप से ये कुछ हटके लगता है लेकिन इसे नापसंद करने वालों की संख्या भी कम नहीं रहेगी दोस्तो फिल्म दो भाग में आएगी और अच्छी बात ये है कि पहला भाग एक कंप्लीट फिल्म लगता है और दर्शक खुद को ठगा महसूस नहीं करते कि उन्होंने आदी ही फिल्म देखी है फिल्म को बहतरीन तरीके से शूट किया गया है और एडिटिंग टेबल पर फिल्म को लुक और टेक्श्चर दिया गया है और दोस्तो साथ ही साथ फिल्म में खूब डायलोग बाजी भी है जैसे कि और वहीं दूसरा डायलोग है हाथ में मचली लेकर मगरमच को पकड़ने के लिए निकले लेकिन मगरमच को मचली नहीं हाथ पसंद है तो दोस्तों कुछ ऐसे ही धमाकेदा डायलोग सुनने को मिलते हैं लार्जर देन लाइफ किरदार में यश बेहत जमे हैं वह स्टाइलिश लगे हैं एक्शन बढ़िया किया है और किसी हीरो की तरह नजर आये हैं तो वहीं श्रेनिदी शेटी सहित अन्यकलाकारों के लिए खास स्कॉप नहीं था केजिएफ में एक्टिंग, एक्शन, जायलोग, स्वैक, बैक्ग्राउंड, म्यूजिक जैसी सभी चीजे बहुत जादा लाउड है स्टाइल और प्रेजेंटेशन ही इसे अलग बनाता है दोस्तो शारुक खान की फिल्म जीरो सिनेमा घरों में पहुँच गई है और सिर्फ हिंदी पट्टी ही नहीं दक्षिन भारत में भी फिल्म को लेकर काफी उत्सा है मगर साउथ में जीरो का सफर आसान नहीं होगा क्योंकि इस शुकरवार 21 दिसंबर तमिल, तेलगू और कन्नर भाषाओं की कुछ बड़ी फिल्में रिलीज हुई है और जिनकी काफी चर्चा भी रही है जीरो देश भर में 5965 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है जिन में से 4380 स्क्रीन्स भारत और 1585 ओवर सीज के लिए एलोट की गई है आनंदेल रोय निर्देशित जीरो में शारुक के साथ केट्रीना कैफ और अनुषकर शर्मा लीज रोल में थे महमत जीशान आयू फिल्म में शारुक के किरदार बहुआ सिंग के साइड की कर रोल निभा रहे है साथ में जीरो की सबसे बड़ी टकर मारी टू से होने जा रही है जसमें धनुष लीज रोल में है बालाजी मोहन रिर्देशित फिल्म में साइपलवी फीमे लीज रोल निभा रही है मारी टू को लेकर तमिल भाशी दर्शकों के बीच का फी हाइप बनी है ये 2015 में आई मारी का सीक्वल है और ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है और इस फिल्म में धनुष के कैरेक्टर का नाम मारी है दोस्तो साथ में जीरो के सामने दूसरी बड़ी रिलीज के जीएफ चैप्टर वन भी है जो कन्नड फिल्म है जिसे तमिल तेलगू मल्यालम और हिंदी में भी रिलीज किया गया है प्रशान नील निर्देशित फिल्म में यश्ट ने लीड रोल निभाया है ट्रेलर आने के साथ ही फिल्म की काफी चर्चा रही है हिंदी भाशी दर्शकों के बीच भी केजीएफ के हिंदी ट्रेलर को पसंद किया गया है केजीएफ में तमन्ना भाटिया और मौनी रोय ने आइटम सौंग्स किये हैं केजीएफ हिंदी में 1500 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है जबकि कंणर तेल्गू में 400, तमिल में 100 और मल्यालम में 60 स्क्रीन्स पर उतारी गई है दोस्तो हाल ही में साथ सिनेमा की कुछ फिल्मों ने घरेलू और ओवरसीज में बहतरीन बिजनस किया है रश्णी कांत और रक्षे कुमार की 2.2 तमिल सिनेमा की फिल्म है जिसे हिंदी और तेल्गू में भी रिलीज किया गया था ये फिल्म घरेलू बॉक्स ओफिस पर अब तक 400 करोड से अधिक का कारोबार करके दूसरी सबसे बड़ी भारतिय फिल्म बन चुकी है और वहीं सिर्फ हिंदी में फिल्म ने 180 करोड से अधिक जमा कर लिये हैं दोस्तो आज हम इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं जीरो केजीएफ और मारी टू के तीसरे दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की 21 दिसंबर 2018 को ये तीनों फिल्में एक साथ रिलीज हुई थी जिसमें से केजीएफ और मारी टू का ओपनिंग कलेक्शन बढ़िया रहा और वहीं बड़े बजट की फिल्म जीरो कुछ जादा ओपनिंग नहीं कर पाई जीरो के ट्रेलर और गाने जिस तरह सूपर हिट हुए थे लेकिन उस तरीके से फिल्म को ओपनिंग नहीं मिल पाई तो वहीं बात करें केजीएफ और मारी टू की तो बजट के हिसाब से देखा जाए तो इन दोनों फिल्मों को बढ़िया रेस्पॉंस मिल रहा है और फ्रश्ब्र निल ने डाय्रेक्ट किया था फिल्म में करनाटाका से 28 करोड हिन्दी से 4 करोड और तमिल और खेलीफ ने safe करोड का कलेक्शन किया है KGF ने total 49 करोड का first day collection किया था और film को critics और public से भी बढ़िया rating मिली थी जिसका फायदा इसको दूसरे दिन भी मिला और film ने 45 करोड का collection किया जो कि अब तक का किसी कन्नड film का सबसे highest collection है बात करे film के third day collection की तो ये film आगे बढ़िया collection करेगी वीकेंड पर Sunday का फायदा भी इसे जरूर मिलेगा दोस्तों अब अगर बात करें मारी टू की तो इस film ने अपने बजट के हिसाब से अच्छी opening दी है ये एक action film थी तमिल सूपस्टार धनुश की इस film को बालाजी मोहन ने direct किया था film को 25 स्क्रीन पर release किया गया और ये film अभी सिर्फ दो ही भाषाओं में release हुई है 30 करोड के budget वाली film को public और critics दोनों ने अच्छी rating दी है जिसका अजर हमें opening collection पर देखने को मिला और इस film ने अपने पहले दिन 15 करोड का opening collection किया जबकि film ने अपने second day collection में 13 करोड बटोरे जो कि काफी बढ़िया रहा बात करें film के worldwide collection की तो film ने अब तक 30 करोड का collection कर लिया है वीकेंड में Sunday का फाइदा भी इस film को मिल सकता है और अब बात करें हमारे शारुक खान की zero की जिसकी चर्चाओं का बाजार गरम तो था और जिससे इसके collection में गिरावट देखने को मिली इस film से grand opening की उम्मीद की जा रही थी लेकिन opening ठीक ठाक रही zero ने पहले दिन 20 से 25 करोड का opening collection किया जो कि 200 करोड के बड़े बजट वाली film के लिए कुछ जादा खास नहीं है film को public ने तो अच्छी लेकिन critics ने average rating दी है और जिस वज़े से इसके second day collection में बिल्कुल जादा उच्छाल नहीं देखने को मिला film को 5000 स्क्रीन पर release किया गया था zero ने दूसरे दिन भी 20 करोड तक का ही collection किया जो कि normal है वहीं बात करे film के total collection की तो film ने worldwide पहले दिन 58 करोड का collection किया था जिससे की film के collection में थोड़ी बढ़ोतरी तो हो जाए दोस्तो धीरे धीरे जीरो आगे बढ़ रही है और क्या weekend में Sunday होने की वज़े से ये film सो करोड से उपर collection कर पाएगी या नहीं दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उन फिल्मों की जो की कल यानी की 21 दिसंबर 2018 को release हुई थी और आज हम जानेंगे उन सभी फिल्मों के review और box office collection के बारे में दोस्तो 21 दिसंबर 2018 को Zero, Marry 2, Antiriksham 9000 की MPH KGF जैसी अलग-अलग जोनर की फिल्में release हुई है और इनमें से कुछ फिल्में बड़े बजट की हैं तो कुछ छोटे बजट की इनमें से Bollywood की Zero और कननट Film Industry की KGF बड़े बजट की फिल्में हैं जबकि तमिल Film Industry की Marry 2 और तेलगू Film Industry की अंतरिक्षम छोटे बजट की फिल्में थी पाईए इस वीडियो में जानते हैं कि फिल्मों के पहले दिन के रिव्यू और बॉक्स ओफिस कलेक्शन क्या रहा सबसे पहले बात करते हैं बॉलिवुड के किंग खान यानि की शारुक खान की जीरो की जो 200 करोड के बजट वाली फिल्म थी दोस्तों फिल्म ने लोगों को एंटर्टेंड तो किया है और ये फिल्म लोगों को पसंद भी आई है और इसी के साथ पब्लिक इस फिल्म में शारुक खान केटरीना कैफ और अनुषका शर्मा की एक्टिंग की काफी तारीब कर रही है और ये फिल्म थेटर्स में लोगों को लाने में कामियाब रही और फिल्म को आनंदेल रोए ने डायरेक्ट किया था और इसे दुनिया भर के 6000 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया है फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से जादा अच्छे रिव्यूज नहीं मिले हैं लेकिन फिल्म लोगों को पसंद आ रही है और फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये है वहीं बात करें फिल्म के पहले दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो फिल्म ने इंडिया में 25 करोड का कलेक्शन किया है वहीं बात करें फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की तो फिल्म जीरो ने पहले दिन 58 करोड का कलेक्शन किया है जो की एक रिकॉर्ड है और अभी आने वाले संडे का इस फिल्म को कितना फायदा मिलेगा अब ये तो वीकेंड के बाद ही पता चलेगा अब दोस्तों बात करते हैं कन्नड फिल्म केजियेफ की तो फिल्म का बजट 80 करोड था और फिल्म को लोगों ने काफी अच्छा रिस्पॉंस भी दिया है फिल्म को प्रिशांत नील ने टायरेक्ट किया था खोलर गोल्ड माइन्स पर बेस्ट ये फिल्म 80 की फिल्मों की याद दिलाती है जिसमें कन्नड सूपर स्टार यानि की यश ने लीड रोल प्ले किया है और ये फिल्म अब तक की कन्नड फिल्म इंडस्ट्री की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है और अभी फिल्म का फिर्स पार्ट रिलीज हुआ है और इसका सीक्वल भी आना बाकी है KGF को इंडिया में 2460 सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था और इस फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये हैं ये फिल्म लोगों को भी काफी पसंद आई है KGF ने इंडिया में पहले दिन 13 करोड का कलेक्शन किया जबकि वर्ड वाइड पहले दिन इस फिल्म ने 2 करोड का कलेक्शन किया और फिल्म का पहले दिन का टोटल बॉक्स ओफिस कलेक्शन 15 करोड है जो कि डब्ड फिल्म होने की वज़े से बहुत बड़ा है दोस्तों वहीं अगर बात करें तेलगू फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टार धनुष की फिल्म मारी 2 की जो की मारी का सीक्वल है फिल्म मारी काफी हिट रही थी और इस फिल्म को बाला जी मोहन ने डायरेक्ट किया था ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे लोगों ने काफी पसंद किया है फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये हैं टॉलिवुड में एक साथ 4 फिल्में रिलीज हुई है जिसका असर इस फिल्म के कलेक्शन पर पड़ा है और फिल्म ने पहले दिन 41 लाग का कलेक्शन किया है जो कि एवरेज है लेकिन अभी ये सिर्फ तमिल में ही रिलीज हुई है और अभी इसका हिंदी डब्ड रिलीज होना बाकी है वहीं बात करें तेल्गु फिल्म अंतरिक्षम 9000 KMPS की तो ये एक साइंस फिक्षन फिल्म थी जिसका डायरेक्षन संकल्प रेडी ने किया था इस फिल्म में तेलकु सूपरस्टार वरुन तेज लीड रोल में थे और इस फिल्म को भी लोगों का मिला जुला रेस्पॉन्स मिला है फिल्म को भी टॉलिवुड में एक साइच चार फिल्म में रिलीज होने की वज़े से इस फिल्म को भी काफी कम दर्शक मिले हैं क्रिटिक्स ने फिल्म को 2.5 स्टार दिये हैं और फिल्म ने पहले दिन लगभग 1.60.000 का बॉक्स ओफिस कलेक्षन किया है जो की काफी बढ़िया है अंतिरिक्षम फिल्म का कॉंसेप्ट लोगों को पसंद आया है लेकिन फिल्म पर एक साइच चार फिल्में रिलीज होने से असर पड़ा है लेकिन इसकी भी हिंदी डब वर्जन रिलीज होना अभी बाकी है मेरे सिकें तो चल्दी से मिला शो मिस्तो रहा है आई मुम तो वड़ी थी ना चुब मुझे मिले थे आपकी बज़े टिकेट बदल गई पता है मेरी अँ है मैं तुम्हारी बज़े से मैंने जीरो देखे लिए मैं भी आपको बहुत बड़ा थेंक्यू बोलना चाहता हूँ कि आपकी बज़े से मैं जीरो देखने वाला था पर केजिए अब देखे आ है मजा आ गया देखे क्या मोई बटा मोई यस का यस ने फार दिया भाई आग लगा दिया मैं भी देखने वालुकी लेकिन किसमत कि बाती है बांकि जीरो बहुत ही जादRa मेजिन मूवी है बदा इतने टाइम बाद मेने ओसार के कितनी बड़ीया मोई भी लेचे है मैं इसरेके के मैं अपमने हो उना खुड बहुत बड़ा है लेकिन SRK के बाद अगर मैं किसी का फैन तो YES का फैनू भाई मैं बहुत बड़ा YES ने क्या acting के पार रहा रहा गज़र मज़ा आगया वैसे क्या खासता है Zero बताऊ जरा Zero में खास या थी हाजी है तेखो पहली बात तो जैसा रोल उसने अदा किया है तो भी अक्टिंग करियोंगे मैंने मुवी नहीं देखी लेकिन अगर कम पारिजन किया जाए तो जिस तरीके से एसाब के एक क्यारेक्टर के अंदर गुसा है वो शाज़र नहीं कर पाता दोनों अलग अलग बाते हैं लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सानुफान बॉनावना और यस गुंडा एंटिहरो टाइप लंबी लंबी दाड़ी बड़े बड़े बालों जब हातों बंदूग लेके टूटता है ना सीटिया बस थी है बाई लोगों पागल होगे उसे लेखके एसा अरको देखकर एसा वह वह वश मुवी ले बिल्कुल हूआ लोग तो पागल होगे इसनी ज़ादा होडिंग कर रहे और पता है सबसे ज़ादा सिस्पेंस वाला सीन तो वही हाज रोकेट का और जब रोकेट लेकिन केजिया देल लूट लिया मेरा मैं तो जाई केजिया फी थी थी यार अब देखने 0 चले गई, पता इससफेंस कूलू हूँ पर तुम्हारा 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 यृष बता दो ना पर स्टोरी बताओ मैं में चीज बता जिसे प्शो जाओं ताकि मनमें मालना यह नहीं नहीं रिख पाया अच्छा यह बताओ, सबसे जादा excitement के street को जाने के मैं सबसे पर्दे तुम्हारा वही वाला suspense को थी केतिना केसान क्या था? क्या सिंदा शारुक खान का क्या था? केत्रीना क्या आपके कोई जोडी ऐसा नहीं था कि उसी के साथ जोडी बनी था हाँ, अभी दियॉल भी था इस मूवी में वह उनके वापिन का रोल अदा कर रहे थे मत नब, शारुक भान से कटना के अपसेट नहीं थी फिल में थोड़े टाइल के लिए, जादा नहीं अभी दियॉल के पाद और अनुष्का सेमा? मैं को बता जूं कि, कैट्रीना के आपका रोड उसमें एता था बहुत बड़ी सूपर्स्राइट दिखाई गई अभीता कुमारी बट पॉइंट क्या था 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 थोड़ा प्रवभधाण क्या रोड़त हा था को कि है रोतुफाण तुष्का था, बटो यह रॉत इकिने लिए मुझे डानो। क्युट इखकर्ण इसलिय था जो डूं के ठी सस्था थी, हाँ मैं इ戰ा थे बता और इतनी बड़ी जो स्टार कास्टर इसमें अभी एक दीपिगा पादू कौन भी है, शीदेवी, काजो, रानी मुखर जी, अल्या भट, यह क्या गार देते हैं वह पड़ा पड़ा पही थे, मुझे बताया गया था अच्छा मेरी बाद सनो, बड़ी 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 स्टार का रोल अधा कर देगा देगा तो अवर्सी बात है जहां बॉलीवूड का नाम आएगा वहां एक बॉलीवूड अपरस के साथ बागी बॉलीवूड साथरे भी तो दिखाएंगे ना यार तो इसमें गिंपिका, श् अपने देखाएंगी उसका क्या सीवना था, उसको मजे जाने ला पहुत है तो आपने देखाएंगी उस्जादा जर जाना ही दोस्ती के रोज के लिए जाता है जाए हम गांजना उठा के देख ले हैं और भी बहुत सारी मुवीज तो इसमें इसका अच्छा दोस्त वाना किता कट रही है यार, कुछ 20-25 करोड बस 200 करोड लगा में 20-25 करोड जादा बोलो मत अपना बताओ के जी आपका क्या देखा है मेंको भी तो कुछ बताओ के जी आपका प्ली आपका प्लाविश में यस है तंडर का सुपरिस्टार है वह उसे आज ज़ादा है वह क्या गली गली मजा आगा देखे मुझे चीज पूछनी है क्या तुमने अभी बोला श्री निधी शेटी मुझे सैस्क बरता हूं ट्रोइलर देख के क्या लगा था यश्क के ओ पोजरे मौनी रॉय है ने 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 मौनी रॉय का इसमे आइटम सौंग है लेकिन इसमे इसमे मम मुझे आपमेज़ पिली देखना ह्या इसमे णीडउय है क्ये सभी ये छूप इसमे अब भूरेकों खत्म को बता है ने हीवागर चुबले सौंग मेरे वह хत्म करता है ने ने बारता है ध्यूय को मारता है मेरी के लोग के बहूंत बहुत बाट टाउटाइट ज़ूट स कर दो लगा कर दो यह ऐसा कै सकती एंडिहो टैट कर दो अश्या निर्टार अव्य लोग की जड़ता है विर्टा यह अज बुछाओं लुछ लुग था था रुटी कर था हुआ है अदो हुद अब उसके माने गहाथ था ना कि तुझे लोगों के साथ चल ना है लोगों के आ पता है अगर आपको कुछ जादा इंफोर्मिशन चीह तो आपको फिल्म देखनी चीह इंफोर्मिशन कहुगा इंफेक्ट आपको देखनी चीह शामदाव फिल्म जबर्दस्त मजाद आएगा पता है कंडर्दाब अब तक का इत्यास बन चुकी एं मुवी एक ही दिन के अंदर जैसे बहुटा इंदेदा करे थुठ बहुटा बबुफ है एक ही दिन में जो मूवी देखクे निकल रहा है वो यही कहरा है किसका यार वो किसमत की बात है हाँ किसमत की नहीं मैं माल्यों कि चाप्टर 2 आएगा अब जीरो का बन पाएगा नहीं बढ़ क्या पुदा बन जाए हो भी तकता है जीरो का बन तो नहीं बनेगा कैना तो मुझे यकीन है अगल कोई मुवी बहुत जादा आगे निकलती है अच्छा नाम कमा ली तो उसका सेकंड पार्ट लुद डिमांड करते है कि हाँ आना चाहिए हमारी जन्ता डिमांड करती हाँ आना चाहिए हाँ यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन केजी अपका सेकंड पार्ट यह तो अभी से तया है हभू मैं आपकी बात मान रही हूँ तो आपने बज़ट पूछा था मेरी मुवी का जीरो का कि क्या पेक्षा है मेरी बज़ट इसमें इसका बज़ट असी करोड है लेकिन हो सकता है कि यह शारू खान के वरावाट पहले दिन में ता ना कमा पाया लेकिन कमाईगी अच्छ कि देखो जो 200 करोड रुपे हमारी दिरो में लगे हैं क्योंकि जादा त जादा पैसे तो शारू खन को उनके करेक्टर में दिखाने के लगे है वी एपेक्स को लेकर काम एडिटेंग सब कुछ क्योंकि कि इसको बोना दिखाना को इसान काम तो नहीं है उसके लिए बहुत को यह संदित को में बूरा को मैं बूरा तो मैं बोल नहीं लिए भात है बोलो क्या और रहूं हम वेल भूल रही हुआ आप मुछए बुचार का बजट लगाए ठीके में मंग ए ट कि बूरा त इंग लेए जिए नहीं है लिसी को पोला दिखाना आ आया थे ट्गाना या थ आप भी अच्छा बोल रही हो कि वह Zero अच्छी है, मैं भी अच्छा बोनों KGF अच्छी है तो अच्छा बोनों KGF अच्छी है तो अच्छी है और अपने अपने हिसाब से कमाएंग भी और हिट भी होंगी लेकिन सब्सक्ते बड़ा सवाल है कि Chapter 2 तो आएगा KGF का क्या Zero का बन पार्ट अच्छा है दोस्तो मुझे तो लग रहा है जिस तरे कि इस Zero को सब दिमांड में ले रहे हैं तो मुझे आप लोगों से भी उमीद है कि आप सोच रहोंगे कि हाँ Zero का सेकंड पार्ट बनना चाहिए तो क्या लगता है फोड़ा मुवी देखो दिमांग रड़ाओ और कमिट बॉक्स पर बापिस आओ और मुझे बताओ क्या लगता है Zero का सेकंड पार्ट बनेगा दोस्तो 21 दिसंबर 2018 फिल्मी दुनिया के लिए बहुत खास दिन था क्योंकि एक तरफ फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टार शारुख खान यानी की बादशाह खान की फिल्म Zero रिलीज हुई तो दूसरी तरफ साउथ इंडस्ट्री के सूपरस्टार धनुष की फिल्म मारी 2 बॉक्स आफिस पर तहल का मचाने के लिए आई और वही कन्नड के एक और सूपरस्टार यश की फिल्म केजीएफ ने बॉक्स आफिस पर दस्तक दी और जिसे कन्नड की बाहुबली के नाम से जाना जा रहा है इन तीनों फिल्मों के एक दिन रिलीज होने से फिल्म उध्योग को नुकसान के साथ-साथ फाइदा भी हुआ क्योंकि इस बार ओडियंस के पास अच्छी खासी चॉइस थी कि वो किस प्रकार की फिल्म का चुनाव करें जहां शारुक खान की फिल्म एक रोमांटिक फिल्म के साथ-साथ फुल ड्रामा फिल्म है तो वहीं KGF एक एक्शन फिल्म है और वहीं मारी टू एक मसालेदार फिल्म है लेकिन जिसमें शोशल एलिमेंट्स का तड़का लगाया गया है और इन तीनों फिल्मों के रिलीज होने से फिल्म इंडस्ट्री को करीब 300 करोड का फाइदा हुआ है क्योंकि इन तीनों फिल्मों के सेटलाइट राइट्स और म्यूजिक राइट्स इन सारी चीजों को मिला कर करीब फिल्म इंडस्री को 300 करोड का फाइदा हो रहा है और 21 दिसंबर को एक ही दिन रिलीज होने पर करीब 100 करोड का फाइदा हुआ अगर नुकसान की बात की जाए तो नुकसान इस संधर्म में हुआ कि हर स्टार की ओडियन्स बट गई और ओडियन्स बटने से तीनों फिल्मों को नुकसान हुआ है हालांकि ये पहला दिन रहा इसलिए ये निस्चित तोर पर नहीं कह सकते तीनों फिल्मों को कितने कितने करोड का नुकसान होगा अगर अब बात करें जीरो की तो जीरो ने रिलीज से पहले ही फिल्म का आधा दाम निकाल लिया था जी हाँ और जीरो का कुल फर्स्ट एक कलेक्शन देखा जाए तो जीरो के खाते में करीब 230 करोड के आसपास गया है और इससे ये कहा जा सकता है कि जीरो फिल्म का टोटल बजट पहले दिन ही निकल चुका है और फिल्म का सूपरिट होना तो निस्चित है क्योंकि जीरो ने इंडिया और देश विदेश को मिला कर 58 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया है और अगर वही बात की जाए साउत के बाहुबली यानि केजियेफ की तो उसने पहले दिन 15 करोड का बिसनिस किया है दोस्तों वही मारी टू अगर कुल मिला कर देखा जाए तो फिल्म ने 2 से 3 करोड का कलेक्शन किया है और अगर इन कलेक्शन के आकडों को आधार बना कर बात की जाए तो शनिवार को छुटी होने की वजए से तीनों फिल्मों के बॉक्स आफिस पर उच्छाल देखा जा सकता है और माउट पब्लिसिटी का फाइदा भी मिल सकता है अगर दूसरे दिन के कलेक्शन की बात की जाए तो 0 करीब 30 करोड का बिसनिस कर सकती है और वहीं KGF करीब 20 करोड के आसपास पहुँच सकती है और दोस्तों वहीं मारी 2 भी करीब 5 करोड के आसपास पहुँच सकती है तो जब भी 2 फिल्मे या 3 फिल्मे एक साथ रिलीज होती है तो अकसर देखा गया है कि जब बड़े बैनर की और बड़े स्टार की फिल्मे होती है तो उनके बॉक्स ओफिस कलेक्शन में ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ता और दोस्तों वहीं अगर एक उधारन के तौर पर देखा जाए सनी दियोर और आमिर खान को तो इन दोनों ने काफी लंबे समय तक एक ही दिन अपनी फिल्में रिलीज की है और इसके बावजूद इनकी फिल्में हिट भी साबिक हुई है और सबसे बड़ा उधारन तो उस समय का है जब गदर और लगान रिलीज हुई और दोनों फिल्मों ने रिकोर्ड तोर बिजनिस किया और वही हम आपको बताना चाहेंगे कि शारुख खान के साथ ये पहली बार नहीं हो रहा है कि दूसरे स्टार की फिल्में उनकी फिल्मों से टकराई है तो एक तरह से ये कहा जा सकता है कि वो इसके आदी हो चुके है योकि शारुख खान एक बहुत बड़े सूपरस्टार है और इन सब चीजों से उनके स्टार्डम पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला है अब चाहे कंणड का सूपरस्टार आए या फिर साउट का सूपरस्टार और ये सब इनके सामने एक प्रकार से बच्चे ही तो है वो कहते हैं ना कि बाप बाप ही होता है दोस्तों वहीं KGF और मारी 2 के रिलीज होने से जीरो के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर थोड़ा बहुत तो असर बड़ा है क्योंकि KGF और मारी 2 में जो स्टार हैं उनकी खुद की फैन फॉलोइंग है और दोस्तों अगर बात करें KGF के सूपरस्टार यश्की तो आज की यूत में उनकी एक अच्छी खासी पकड़ है और वैसे भी KGF की तुलना अमेताब बच्चन की दीवार से की गई है और इस फिल्म की कहानी में वैसा फील लाने के लिए फिल्म के कथानत में और फिल्म के सिनेमेटोग्राफी में उस लेवल का हर एलिमेंट्स डाला गया है जिससे की फिल्म में एक न्यू फ्लेवर नजर आए और इसलिए KGF के रिव्यू के आधार पर कहा जा सकता है कि ये फिल्म फ्लॉग बस्टर फिट साबित होगी दोस्तों मारी टू के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है वो भी एक स्लो पोईजन है और इन फिल्मों की तरह वो भी धीरे-धीरे अपनी पकड़ बना ही लेगी क्योंकि धनुश का अपना फैन फॉलोइंग है और दोस्तो ये भी कहा जा सकता है कि मारी 2 और KGF की टकर से सीधा जीरो को फायदा होगा क्योंकि यश और धनुष दोनों की ही fan following साउट में जादा है लेकिन हमारे बहुआ भी इन एक्टरों से पीछे नहीं है इसलिए सारे आकडों के आधार पर ये कहा जा सकता है कि सीधा फायदा शारुक खान की फिल्म जीरो को होगा और दोस्तो वहीं जीरो फिल्म को लेकर फिल्म क्रिटिक्स इसलिए नर्वस हैं क्योंकि S.R.K के जितने चाहने वाले हैं उतने ही दुश्मन भी है क्योंकि सोशल मीडिया पर शारुक को चोल भी किया है और इसलिए उनके शुप चिंतकों में एक तरह से भैफैल गया है कि कहीं शारुक की जीरो फ्लोप न हो जाए लेकिन ऐसा होगा नहीं S.R.K की जीरो फ्लोप होगी नहीं और जल्द ही बॉक्स ओफिस पर अपनी पकर भी बना लेगी जीरो फिल्म के हीरो शारुक खान का स्टार्डम किसी भी सूपर स्टार से कम नहीं है और इसलिए कहा जा सकता है कि बाहुबली और टाइगर जिंदा है की तरह जीरो फिल्म भी जल्द ही पॉक्स ओफिस पर स्पीड पकड़ेगी जिस प्रकार से बाहुबली टू ने स्पीड पकड़ी थी क्योंकि जीरो की कहानी में जो बहुआ सिंग है वो एक आम इंसान को रिप्रेजेंट करता है इसलिए जीरो फिल्म बहुत जल्द ही हिंदुस्तान की जनता के दिलों में रच और बस जाएगी और दोस्तों ये भी सच है कि शारुख खान की जीरो फिल्म पर अनुश्का की शादी का फर्थोड़ा बहुत तो पड़ा है क्योंकि हमारा फिल्म इंडस्ट्री आज भी पुरुषवादी मानसिक्ता का प्रतीक है जहां पर मेल एक्टर तो शादी कर लेते हैं लेकिन फीमेल एक्टरिस जैसे ही शादी करती हैं उनकर स्टारडम गिर जाता है जो की एक प्रकार से हिरोईन के साथ विक्टिमाइजेशन होता है और एक लंबे समय से होता आया है और आज भी जारी है लेकिन दोस्तों ये जो कथित पुरुष प्रधान समाज है हमारे देश का पिक कभ शिक्षित होगा और मैं तो ये ही कहना चाहूंगी कि हमारा देश जब तक शिक्षित नहीं हो सकता जब तक की हमारे देश की प्रतियेक नारी शिक्षित नहीं होगी और अगर हो जाएगी तो वो खुद अपने आप में इतना शक्षम होगी कि अपने अधिकारों को लेकर बोल सके और उनके लिए लड़ सके क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री जो की हमारे समाज के एक आईने के रूप में देखी जाती है अगर वहाँ पर नारियों के साथ विक्टिमाइजेशन हो सकता है तो किसी भी छेतर में हो सकता है जो की एकदम गलत है और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि शादी करने के बाद भी जिस प्रकार से पुरुष फिल्म इंडस्ट्री में जमे रहते हैं हिरोईनों को भी जमे रहना चाहिए और तभी इस इंडस्ट्री का मिधख खटेगा एक बहुत ही एहम दिन है फैंस के लिए क्योंकि इस दिन दो रोमांचक फिल्में रिलीज होने वाली हैं पहली बॉलिवुड के बाश्या किंग खान की जीरो और दूसरी कन्नाड एक्टर यश की केजी इफ चैप्टर फस्ट नमशकार दोस्तों मैं हूँ गरिमा सिंग और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिवॡ राद स्टोडियोज की एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आईए मालूम करते हैं कि इन दोनों फिल्मों के एक ही दिन रिलीज होने पर भारत के हर एक शक्स पर क्या असर पड़ेगा फिर चाहे वो किंग खान हो या फिर कंड़ सूपरस्टार यश या फिर आप लोग पर जी हाँ यानी की वो लोग जिनके इक्तियार के बिना फिल्म इंडस्ट्री का पर भी नहीं हिल सकता दोस्तो जीरो और केजी एफ के एक ही दिन रिलीज होने पर भारतिय फिल्म उध्योग को कितने करोड का फायदा होगा ऐसे कहीं साए सवाल जहन में आते हैं और जहां तक कि देखा जाए अगर एक दिन में एक ही फिल्म रिलीज हो तो भारत्य फिल्म उद्योग को एक फिल्म से जितना फायदा होता है उससे जादा दो फिल्में रिलीज होने पर होगा और जाहिर सी बात है कि अगर दो बिग बैनर फिल्म साथ में रिलीज हो रही है तो फायदा तो बेशक्त जादा ही होगा एक तरफ Zero Red Chili's Entertainment की प्रोडक्शन है तो दूसरी तरफ KGF Chapter 1 रिटेश शिडवानी और स्फरान अक्तर की Excellent Entertainment की है वहीं दोनों मुवीज के Combine Collection की बात की जाए तो एक हजार करोर का मुनाफ़ा तो हो ही सकता है मगर मुद्दे की बात तो यह है कि कौन से फिल्म कितना कमाएगी अगर शारुक Шान की पिछली फिल्मों की बात की जाए तो कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई है और उनकी कमाई भी इतनी बहतरी नहीं हुई है पिछली फिल्मे कुछ जादा खास ना जाने की वज़े से इस पार फैंस को S.R.K की जीरो से बेहद उम्मीदें हैं वहीं दूसरी और यस जो की कंड़ सुपरस्टार हैं पर साउथ में बेहद प्रचलित भी और उनका काम पिछली फिल्मों में लाजवाब साबित भी हुआ है तो उनके फैंस को भी KGF का बेसबरी से इंतजार है बलकि अब तो आलम ये है कि नौर्थ इंडिया में भी लोगों को KFC का ट्रेलर बेहद पसंद आया है और कहीं ऐसा नहों कि S.R.K की तरफ आती हुई हवाएं यश की KGF की तरफ अपना रुक मोड लें बेशक की लोगों को Zero का उतनी ही शिदत से इंतजार है मगर कहीं न कहीं KGF का ट्रेलर Zero के ट्रेलर पर भारी पढ़ता नजर आ रहा है और इन सबसे बचने के लिए Zero का जोर सोर से प्रोमोशन हो रहा है और नई नई तरकीवे निकाली जा रही है जैसे की अभी हाल ही में Making of Song मेरा नाम तू यूटूब पर लॉंच हुआ सूत्रों के मताबिक KGF पांच अलग-अलग लेंगवेजस में रिलीज होगी जिसमें एक लेंगवेज हिंदी भी होगी अब संजीदगी यहीं आकर दस्तक दे देती है कि अगर फिल्म हिंदी में भी रिलीज होगी तो और्डियंस किस हिसाब से बढ़ जाएगी KGF का जीरो के साथ क्लैश होने पर जीरो पर असर तो जरूर पड़ेगा उसमें तो कोई शक नहीं है मगर वहीं दूसरी तरफ रिते शिदवानी का कहना है कि उन्हें नहीं लगता कि यह एक क्लैश है या फिर कोई जंग है किसी स्पेस के लिए उनका मानना है कि स्पेस बहुत है रही बाद 21 दिसंबर को रिलीज करने की तो उसका एक ही कारण है कि उस दिन साथ इंडिया का एक खास फेस्टिवल है ये फिल्म साथ की चार लेंग्वेज में रिलीज होने वाली है और बेशक हिंदी में भी उनका कहना है कि नौर्थ इंटिया मार्किट में उतना नहीं जाना जितना की जीरो का मकसद है एक्सल एंटेटेन्मेंट जो की रॉक ओन टू रहीस फुक्रे सिरीज गौर्ड जैसे फिल्मों के लिए जानी जाती है इस पार कंणड फिल्म के जीएफ के साथ आ रही है रिते शिद्वानी का कहना है कि फिल्म ने लेंग्वेज बेरियर्स को तोड़ दिया है और इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है बाहुबली केजिएफ जो की एक पीरियड ड्रामा है कूलर गोल्ड फिल्ट्स पर आधारित है जहां तक की फिल्म आपको इमोशनली कनेक्ट करती है तो लेंग्वेज का बेरियर तो रहे ही नहीं जाता दोस्तो केजिए फ्रेशान नील ने कलम बंद करी है और इसका निर्देशन भी उन्होंने ही किया है और दोस्तो विजए की रागंडूर इस फिल्म को प्रिड्यूस कर जए है होम प्ले फिल्म्स के बैनर तले यश और स्रीनिधी लीड रोल में नजर आएंगे बात की जाए जीरो की तो वो एक रोमेंटिक ड्रामा है जिसको लिखा है हिमान्श शर्मा ने और निर्देशन किया है आनन डेल रोय ने दोस्तो इस फिल्म को प्रिड्यूस किया है कलर येलो प्रोड़क्शन एंड रेड चिलीज एंटर्टेन्मेंट ने स्टार कास में हैं शारुख खान, अनुषकर शर्मा और कैटरीना कैव दोस्तो वहीं जीरो का बजट 200 करोड से उपर का है तो वहीं केजीएफ का 100 करोड से उपर का अब सवाल ये है कि क्या शारुख खान फिर से किंग खान बन पाएंगे जंगल में लेकिन शहर तो एक ही होता है और किंग्टम में किंग भी एक ही किंग खान ने पूरी जान लगा दी है zero फिल्म के लिए और ये बाद जाहिर भी होती है जहां सलमान खान इस्कबाजी सोंग में special appearance में दिखाई दिये हैं जहां तक की बात की जाए सलमान खान की तो जहां वो पहुंच जाते हैं वहां तो फिल्म का फ्लॉप होना नामुम्किन ही है राज की बात तो ये है जनाब की आपको फिल्म में काजोल, रानी मुखर जी, श्री देवी, आलिया भट, करिश्म कपूर, चुही चावला, दिपिका पादुकोन, गनीश आचार जे रेमो डिसुजा भी स्पेशल एपिरेंस में दिखाई देंगे और ये कमाल किंखान का ही हो सकता है, जो कि इतने सितारों को एक साथ लेकर फिल्म बना दे अगर गौर किया जाए तो हर सिके के दो पहलू होते हैं, अब तो वक्त ही बताएगा कि हवाएं कहां रुक लेंगी और दोस्तों कहते हैं ना कि अगर किसी चीज़ को दिल से चाहो तो पूरी काइनाथ तुम्हें उससे मिलाने में लग जाती है तो बस ऐसा ही कुछ होने वाला है जीरो और केजिएफ के साथ तो दोस्तों अब ये देखना दिल जस होगा कि कौन से फिल्म बॉक्स आफिस पर धमाल मचाएगी जीरो के सामने खड़ा है एक और महा योधा जिसका नाम है यश यश के फिल्म केजिएफ को कर्नट की बाव बली कहा जा रहा है केजिएफ माने कोलार गोल फिल्ड्स लंबा नाम भूल जाओ सौटकट केजिएफ याद रखो ये फिल्म कर्नट फिल्म दो पार्ट में आ रही है पहले पार्ट का टेलर रिलीज हुआ और यूटूब पर धुवाधार देखा जा रहा है अभी तक 96 मिलियन व्यूज हो चुके हैं हाला के इन व्यूज से फिल्म की आवकात नहीं आखनी चाहिए अच्छे टेलर व्यूज और अच्छी ओपनिक के बाद ठक साफ हिंदोस्तान तीसरे दिन बारभरा कर बैट गई और केजिएफ का मुकाबला टेलर व्यूज के मामले में रिकार्ट तोने वाली जीरो से रहेगा दोनो 21 दिसम्मर को रिलीज हो रही है राकी नाम के एक लड़के की कहानी है राकी का रोल यस ने किया है यस का असली नाम नबीन कुमार गौर है एवार्ड बिनिंग करनट एक्टर है कुल मिलाकर सिनेमा में पहचाना हुआ नाम है केजी अफ सेवेंटी के दशकम सिट है ट फिल्म और उसके उत्थान और पतन की कहानी सुनाती है फिल्म के पहले भाग में उसके पैदा होने से बस्पन और गैंगेश्टर बनने तक का सपन दिखाये जाएगा यस के अलामा फिल्म में स्री निदी सिठ्थी वसिष सिंभा बाव बली में राज माता शिव गामी बनन टेलर खास है अंधेरे में भावता का अहसास कराता टेलर यस का रोल अगनीपत के अमताब की याद दिलाता है यस ने दैनिक जागन अकबार से बात कही थी वह यहां पर मैं आपको बता देता हूं उनके मुताबिक पूरे भारत में पांच भासाओं में फिल्म एक ही दिन जोड़ी करनट तमेल तेलगू हिंदी और मल्यालम कुछ लोग बाव बली सिसकी तुर्णा कर रहे हैं हमको कुछ-कुछ गैंग साफ वासेपूर का फिल आ रहा है वह भी दो पार्ट्स में थी के डारेक्टर प्रसांद भी मामुली आदमी नहीं दो हजार चौदा में उग इसलिए अगली फिल्म से इतनी उम्मीदें हैं और हाँ इसमें फ्रहान अक्तर का पैसा भी लगा है यस का कहना आए कि यह फिल्म बनने में हजार दिन लगे शूटिंग में डेर सव से दो सो दिन लगे लेकिन बाकी दिन पोस्ट प्रडॉडक्शन और तयारी में गई यान तमना ने कुछ इस म्रकार का यह पहली बार है जब मैं रेट्रो गाने पर थिर्की हूं इस तरह का बेहतरीन अन्भोग कभी नहीं रहा यह रेट्रो कैवरे गाना है और उनका कहना है कि करनाट फिल्म केजी अफ में रेट्रो नंबर की शूटिंग करने में बहुत मजा रह था शारुक की जीरो से टगराएगी यह की केजी अप जिससे दोनों फिल्मों को नुफसान हो सकता है ऐसा लोग का मानना है लेकिन मेरा मानना है कि इससे दोनों फिल्मों को कोई फाक नहीं पड़ेगा क्योंकि दोनों एक्टरों की ओडियंस अलग-अलग है वैसे तो शार टेलर देखकर भवता का अंदाजा लगाया जा सकता है। और ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि जब साउथ की कोई फिल्म रिलीज होती है तो बॉलिवुड नहीं हॉलिवुड फिल्म भी साउथ के सामने पानी कम चाय सावित होती है। हाली में रिलीज ठक साफ हिंदुस्तान जिस तरह ज्यादा स्क्रीन प्रगलीज होने के बाद भी अपनी कमाई को लेकर जद्दो जहद कर रही है। बाववली से देश दुनिया में जम कर सुर्कियों में आये प्रभास और राणा दंगुबत्ती की सांदार सफलता से प्रभावित हुए कंडट फिल्मों के हीरो यस भी अपनी एक धमाकेदार फिल्म के साथ आ रहे है। फिल्म की पूरी टीम का कहना है कि उनकी ये फिल्म एक अलग तरह से बाववली के अस्तर की। कि फिल्मों की जलक याइस्टाइल नजर आ रही हो तो कोई हैरत की बात नहीं है क्योंकि मैं और मेरे फिल्म के निर्देशक दोनों ही अमताब बच्चन के बहुत बड़े फैन है। मुझे हिंदी बहुत अच्छे से आती है। बस मेरे आसपास कोई हिंदी नहीं बोलता इसलिए आदत छूट गई है। लेकिन मुझे अमिताब के फिल्मों के तमाम डायलाद जवानी आद है। इन दिनों बॉलिवुड की कई बड़ी फिल्मों के लेकर जबर दस चर्चाएं हैं। इनहीं में से एक फिल्म है सारुख खान के आने वाले फिल्म जीरो। जीरो के अब तक दो टीजर रिलीज हो चुके। टीजर को मिले जबर दस रिस्पांस को देखते हुए फिल्म के डारेक्टर का कॉन्फिडेंस सातोय आस्मान पर पहुंच गया है। तक लेक्षन के यहां तक के अब तक सविल्म को पूरा भरूसा है कि यह फिल्म क की अब तक की सबसे बड़ी फिल्म सावित होगी। उन्होंने एक सवाल का जवाप देते हुए बताया कि उन्होंने फिल्म को लेकर काफी मिनत की। ऐसे मेंसे 350 करोन का आकरा पार करने में फिल्म कोई परेसाई नहीं होगी उनका कहना है कि मुझे फिल्म बनाते वक्त काफी मजाया और मुझे भरोसा है कि आउडियन्स भी उतना ही इंजॉय करेगी बता जाए कि फिल्म का बज़ड लगवक्त 200 करों माना चाह रहा है आनदियर राय के निविश्ण में बन रही इस फिल्म में शारुक के साथ कैटना कैप और अनुस्का सर्मा मुख किरदारों में होगी ट्रेड पंड़ों का मानना है कि बज़ड का ज्यादा हिस्सा वो म्यूजिक, सैटलाइट्स और डिजिटल राइट्स बेच कर ही निकाल लेगे फिल्म 21 दिसमबर को रिलीज हो रही है तो चलिए बात आगे जाने, फिल्म से जुड़ी कुछ ऐसी ही दिल्चस्प बाते फिल्म का टाइटल जीरो रखा गया है आनुजिर राय ने कहा कि हर इंसान में एक अधूरा पन होता है मैं उसे सल्वेट करना चाहता हूँ मैं जीरो को सल्वेट करना चाहता हूँ इसलिए फिल्म का नाम जीरो है जीरो फिल्म की कहानी क्या है मेरा रहने वाला 38 साल का एक आदमी है हाइट में साड़े 3-4 फुट के करीब इसलिए कुवारा है और शाधी के लिए परिशान हो नाम है बवा दिल्ली के एक marriage bureau वाले के साथ साधी के लिए लगातार connection बनाये हुए है एक बार उसे एक लड़की की फोटो दिखती है, और वह दिली आ जाता है। इस लड़की का नाम है आफिया, वह physically handicap माने बेकलाब। चलने फिडने बात करने में उसे परिसानी होता है। बववा पहले उसे देखकर हिचकता है, लेकिन बाद में उसे फ्यार हो जाता है। उसे लगता है कि उसकी जिन्दगी में कोई बराबरी काया है, क्योंकि आफ या वीलचेर पर है, और बववा खड़े रहने पर उसकी हाइड तक आ जाता है, यहां तक सब ठीक है, फिर सीन में इंट्री होती है इंडिया की मश्रूर हिरोईन की, इनका और बववा का कोई सीन ह होता है, और सब कुछ उलच जाता है, क्यों कैसे क्या, यह सब हमें सिनेमा घरों में जानने को मिलेगा, टेलर के लास्ट दिन में बववा कहते हुए सुना जाता है, कहानियों में सुना था कि महबत में आशिक चांद तक ले आते, साले को हमने यह बास रिसनी ले ली, और इस दोरान रिस्क्रीन पर एक रॉकेट धरती छोड़कर आसमान की ओर बरता हुआ दिखाई पड़ता है, इस सवा तीन में के टेलर में हमें नाज गाने से लेकर कमेडी और लार्जर देन लाइट टैप लव स्टोरी दिखलाई पड़ती, फिल्म का टेलर आप देखकर इस सुपरहिरो अच्छा लग रहा था, लेकिन कसक थी कि ये सब अपना नहीं है, कहीं से लिया गया है, वो इसी तरह का कुछ खालिस देशी पने के साथ बनाना चाहते थे, इसी समय उन्हें आइडिया आया कि क्यो ना एक कहानिक किसी बाउने की नजर से दिखाई जाया, सब स से पहले इस फिल्म के लिए सल्मान खान को अपरोच किया गया था, बात नहीं बनी तो इसे शारुक खान के साथ बनाने का एलान कर दिया, अब बंगर तयार है और रिलीज होने की राह ताक रही, शुरुआत में इसके कई नाम सामने आये थे, जैसे कैट्रिगा मेरी जान, बाउना, बाउवा, भुटका, आदियाद, लेकिन मेकर्स को लग रहा था कि ये सारे नाम मिस्लीडिंग लग रहे, इससे लोगों को लगेगा कि ये कहानी सिर्फ सारुक के किदार के इद्गित घूम रही, जबकि फिल्म इसके ठीक पुलट है, इसलिए इसका नाम रखा जीरो, जीरो के माध्यम से ये बताने की कोशिती गई है, परफेक्ट होना जरूरी नहीं है, कई लोगों को उसका अधूरापन ही पुरा करता है, सब इलाकर जीरो दो इंपरफेक्ट लोगों की परफेक्ट लब स्टोरी है, करनट की बाउववली और शारुक खान की जीरो को इससे कोई नुक्सान नहीं होगा, क्योंकि दोनों का अपना फैन फालोइंग है, और दोनों के दर्सकवार अलग-अलग क्लास से आते हैं, के जीरो को करनट के बाउवली के रूप में क्यों देखा जा रहा है, क्योंकि इस फिल्म को बाउवली के तर्ज पर बनाया गया सल्मार खान के अपनी आउडियल से, जिससे सारुक खान को बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि किसी भी फिल्म में सल्मार खान का होना, मतलब बाक्स आफिस कलेक्शन में एक प्रकार से सुनामी आना, लोग का मानना है इन दोनों फिल्मों से, फिल्म इंडिस्ट को तीन हजार करोण का फायदा तो जरूर होगा थी, पहले ट्रेलर से भारी प्रतिकरिया प्राप्त करने के बाद के जीएफ कोलार गोल्ड फिल्ड के निर्माताओं ने आगे बढ़कर मुंबई में एक इवेंट के दोरान फिल्म का दूसरा ट्रेलर रिलीज किया, के कन्नेट की ट्रेलर में दिखाए गए दंदार एक्शन ने बड़े परदे पर फिल्म देखने के लिए प्रत्याशा उत्पन्न कर दी है, वहीं एक्सल इंटर्टेन्मेंड ने ट्वीटर हैंडल पर ट्रेलर साजा करते हुए दिखा कि फ्रॉम दा स्ट्रीट्स ओफ मॉंब को तमिल, तेलगू, मलयालम, हिंदी और कन्नर पांच अलग-अलग भाशों में बना गया है, यह श्री निद्दी शेटी, राम्याक्रिष्न, अनंतनाग, जौन कोकेन, अयुच, अचियुत राव द्वारा, अभिनीत, केजियफ, प्रशान नील द्वारा, निर्देशित है और होम बेल फिल्म प्रोडक्शन की फिल्म है, विजय करांग दूर द्वारा निर्मित केजियफ के लिए राइल बस्रून ने संगीत दिया है, वही केजियफ एक्सल इंटर्टेंट्मेंट की यह पहली कन्नर फिल्म है, और यह प्रोडक्शन हाउस इस तरह की मैगा जो 21 दिसंबर 2018 को रिलीज होगा, दोस्तो सत्तर और अस्ती के दशक की कहानी कहने आ रही है केजियफ, भारतिय कलाकार यश और शिरिधी शेटी की आने वाली फिल्म केजियफ का बहु प्रतिक्शी ट्रेलर दर्शकों के सामने पेश कर दिया गया है, जिसको दर्शकों से तुरंथ ही जबरदस रिस्पॉंस मिलने लगा है, फिल्म के निर्माताओं ने ट्रेलर लॉंच इवेंट बेंगलूर में रखा था, जहां लगबग सभी बड़े मीडिया हाउस मौजूद थे, बता दे फिल्म के ट्रेलर से पहले इसके पोस्टर्स और टीजर रिलीज किय गए थे, जिनको दर्शकों ने खूब पसंद किया था, पोस्टर्स और टीजर्स को देखने के बाद कहीं सारे दर्शक ट्रेलर के लिए बेसबर हो गए थे, और ट्रेलर को देखकर ऐसा लगता है कि उनका इंतजार करना काफी सपल हुआ है, अगर फिल्म के बात करें तो ये एक पीरिड ड्रामा है, जिसमें सत्तर और असी के दशक का भारत देखने को मिलेगा, फिल्म के पूरी कहानी को कहीं सारे पॉस्टर्स में रिवील किया जाएगा और पहले पार्ट का नम के जीएफ रखा गया है, फिल्म के ट्रेलर पर चर्चा की जाए तो इसमें जब अभी दमदार बना रहा है, यश के दोस्त और जाने माने कलाका राना दगुवती ने अपने ट्वीटर अकाउंट पर के जीएफ का ट्रेलर पोस्ट किया है, फूरी टीम को बढ़ाई दी है, फिल्म के ट्रेलर को देखने के बाद कई मौकों पर आपको लगेगा कि अमिता बच्चन के पूरा नहीं हो सकता, इस बारे में बताते हुए यश कहते हैं, मैं फिल्म अभीनेता अमिता बच्चन का बहुत बड़ा फैन हूँ, और सब्तर के दशक में आई हुई उनकी सभी फिल्मों का जादू सभी के सिर चड़ कर बोल रहा था, जिसके चलते हमारी फि दशक को देखते हुए हमारी फिल्म में और मेरी भूमिका में उनकी भूमिका से भी प्रेड़ना ली है, वहीं फिल्म के निर्देशन परशान नील का कहना है कि फिल्म सकतर के दशक में होने के चलते अमिताब बच्चन और मुंबई दोनों ही उनकी फिल्म का एहम भाग है उनके फिल्म के हीरो यश्की छवी में अमिताब बच्चन की एंगरी यंग मैन के रूप में निस्चित तोर पर परदे पर दिखाई देगी और मुंबई शहरचों की सिटी ओफ ड्रीम्स है जिसके चलते उसे भी फिल्म में एहम इस्थान दिया गया है गौरतलब है कि कॉलार गौल्ड फिल्ड अत्वा केजी एफ का ट्रेलर अभी हाल ही में बैंगलोर में लॉंच किया गया ये फिल्म पांच भाशाओं में रिलीस होगी और इसके दो भाग होंगे इसे भी बाहुबली के इसकर पर रिलीस और प्रचार करने की तयारी की गए दोस्तों तीन दिन पहले रिलीस हुआ था जीरो का आइटम नंबर हुसन परचम जिसमें कैटरीना कैफ अपने हुसन के जलवे दिखाती हुई नजर आई जिसे साथ में गाया है भूमी त्रिवेदी और राजा कुमारी ने और आज केजी एफ मुवी का भी आइटम नंबर रिलीस हो गया है जिहां गली गली में गली गली में के नाम से जिसे गाया है निहा ककर और तनिश बाग्ची ने और इस गाने को लिखा है रश्मी विराग ने और मोनी रोए अपने जलवे दिखाती हुई नजर आ रही है दोस्तों ये जब से आईटम नंबर का दोर चल पड़ा है तब से हर फिल्म में एक नएक आईटम नंबर का होना तो जरूरी ही हो गया है और खास बात तो ये है कि आईटम नंबर को दिखाया ही इस कदर जाता है कि वो कहानी का ही हिस्सा लगता है अब भईया फिल्मे तो ऐसे ही बनेगी न जैसी ओडियन्स की डिमांड होगी और जाहिर से बात है कि अगर फिल्म में मसाला नहीं होगा तो ओडियन्स बोर तो हो ही जाएगी दोस्तो हिंदुस्तान की असी फिस्दी जनता फिल्म एंटर्टेन्मेंट देखने के लिए आती है चिलेक्स करने के लिए आती है और फैंस को ख्वाबों की दुनिया बेहत पसंद है और फिल्मों का तो काम ही यही है कि वो दिखाना जो की किसी का ख्वाब हो ताकि वो अपने ख्वाब फिल्मों के जरिये तो जी ही सके हालांकि आज कल रियलिस्टिक फिल्मों का भी दौट शुरू होता नजर आ रहा है दोस्तों हुसन पर्चम और गली गली में दोनों ही गाने टी सिरीज ने लॉंच किये हैं एक ही साथ लॉंच होते तो इतने व्यूज नहीं जा पाते जितने की गए हैं और अभी तो और व्यूज आने बाकी है हुसन पर्चम में केटरीना कैफ को और गली गली में मौनी रोय को देखने का रस ही कुछ और है और दोस्तों ये ही अपने में बहुत बड़ी बात है कि एक टीवी एक्ट्रिस की तुलना आज की तारीक में एक बिग स्क्रीन एक्ट्रिस के साथ की जा रही है और दोस्तों भगवान श्रीकृष्ण ने भी कीता में कहा था कि कर्म करते जाओ और फल की इच्छा मत करो भले ही मौनी रोय का जल्वा गाने में लाजवाब है मगर कैट्रीना कैफ को टकर देने के लिए थोड़ा फीका पड़ रहा है वो उस पर भी निर्भर करता है कि गाने को किस कदर दिखाया जा रहा है और दोस्तो बेशक हुसन पर्चम में केट्रीना कैफ का कोई जवाब नहीं है दोस्तो छोटे परदो से फिल्मों में कदम रखने वाली अभी नेत्री मौनी रोय इन दिनों खूब दिमाड में है अक्षे कुमार के साथ फिल्म गोल्ड के बाद वो रनवीर कपूर के साथ ब्रहमास्त की शूटिंग कर रही है और इसी बीच उन्हें कन्नडा फिल्मों के सूपरस्टार यश ने अपनी फिल्म केजीएफ में एक डांस नंबर का न्योता भीजा दोस्तों फिल्म का ट्रेलर और कैन्वस देखने के बाद मौनी गाना करने के लिए तयार भी हो गई केजीएफ में सूपर इट फिल्म त्रीदेव के गाने गली-गली में फिरता है को रीक्रियेट किया गया है इस गाने को कोरिग्राफ किया गनेश आचारेने दोस्तों गनेश बताते हैं फिल्म त्रीदेव के गाने के दोरान मैं बैकड्राउंड डांसर था और आज इतने सालों के बाद उसी गाने को मैं कोरिग्राफ कर रहा हूँ गाने की शूटिंग के दोरान कोई बातचीत में फिल्म के अभिने था यश ने कहा केजी अफ गोल्ड माइनिंग की कहानी है जिसमें भरपूर ड्रामा, इमोशन, एक्शन और फुलोन मनुरंजन देखने को मिलेगा मैंने अपने करियर में आज तक किसी फिल्म को इतना जादा प्रमोट नहीं किया है लेकिन प्रमोशन के दोरान जब लोगों का फ्यार मिल रहा है तो मज़ा भी आ रहा है मोनी बताती है मैंने इस फिल्म में फिल्म तृदेव का सूपर हिट गाना गली-गली में फिरता है पर परफॉर्म किया है ये गाना मेरा फेवरेट भी रहा है मैंने फिल्म के दोनों ट्रेलर देखे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों वहीं यश बताते हैं वैसे तो ये गाना पूरी तरह मोनी का है लेकिन हमारे डांस मास्टर गनेश आचादे ने मेरे लिए भी गाने में जगे बनाई है तो मैं भी आपको इस गाने में नज़र आऊंगा दोस्तों शारुक खान की फिल्म जीरो के साथ रिलीज हो रही अपनी फिल्म के बारे में यश कहते हैं मैं शारुक खान का बहुत बड़ा फैन हूँ मैं बार बार उनकी फिल्म का नाम लेकर कुछ कहना नहीं चाहता हूँ वरना लोग यही कहेंगे कि अपनी फिल्म को प्रमोट करने के लिए मैं शारुक और उनकी फिल्म जीरो के नाम का इस्तिमाल कर रहा हूँ त्योहार पर एक साथ दो या तीन फिल्म रिलीस होने में कोई समस्या नहीं है हर समय दो से तीन फिल्मों की जगे आराम से होती है फिल्म के बारे में अगर अच्छी बात हो रही है तो दर्शक फिल्म जरूर देखते हैं और त्योहार के मौके पर दो से तीन फिल्मों की रिलीज पर पर्तियोगिता तो होती ही रहती है। दोस्तो साथ ही साथ यश कहते हैं हमारी फिल्म रीजनल नहीं बलकि इंजियन फिल्म है। कोई फर्ट नहीं पढ़ता फिल्म रीजनल है या क्या है। अगर आपकी कहानी अच्छी है और दर्शकों को पसंद आ रही है तो बागी किसी बात से कोई फर्ट नहीं पड़ता है और दोस्तो फिल्म KGF 5 भाशाओं में एक साथ रिलीज हो रही है दोस्तो हर बार कोई ना कोई किसी ना किसी फिल्म का क्लैश तो होता ही है मगर इस बार 21 दिसंबर को जो क्लैश होने जा रहा है वो शायद ही भारत फिल्म उध्योग के इतिहास में हुआ होगा जी जनाब आपने एक तम सही सुना 21 दिसंबर 2018 को इतिहास तर्ज होने जा रहा है क्योंकि इस रोज 6 फिल्में रिलीज होने जा रही है जी हाँ दोस्तो आपने सही सुना एक दिन और कौन से 6 फिल्में हैं जिनका सब को बे सबरी से इन्पिजार है सबसे पहले अपने खान दोस्तो सबसे पहले तो है अपने किंग खान की मूवी जीरो दोस्तो वहीं साउट की 3 फिल्में रिलीज हो रही है अंतरिक्षम 9000 KMPH और KGF Chapter 1 और मारी 2 दोस्तो वहीं अनुपम खेर की The Accidental Prime Minister भी रिलीज हो रही है और इसी के साथ साथ हॉलिवुट की भी एक मूवी बंबल भी दोस्तो ये तो दास्तान ही बन जाएगी नहीं एक ही दिन में 6 फिल्मों की दास्तान तो चलिए देरी किस बात की शिरू करते हैं पहली फिल्म से सबसे पहले बात करते हैं शारुक खान की Zero दोस्तो Zero एक भारत्य रोमांटिक ड्रामा फिल्म है जिसकी कहानी हिमान्शो द्वारा लिखी गई है और फिल्म का निर्देशन आनदल रोय कर रहे हैं फिल्म को कॉलाबरेशन के साथ कलर यलो प्रोडक्शन और रेड चिलीज एंटर्टेन्मेंट प्रिड्यूस कर रही है फिल्म के एहम किरदारों की बात करें फिल्म में शारुख खान अनुष्कत शर्मा केट्रीना केफ अब एदेओल तिग्माण शुदूलिया नजर आने वाले हैं बात को जाए फिल्म के बजट की तो इस फिल्म का 200 करोड से उपर का बजट है फिल्म के कहानी की बात की जाए तो फिल्म में शारुक खान एक बोने का किरदार निभा रहे हैं जिसका नाम बहुआ सिंग है जिसे अपने साथी के रूप में नासा में काम करने वाली स्पाइंटिस्ट आफिया जिसकी भूमिका में अनश्क शर्मा है वो दिख जाती है पर असल परेशानी तो तब शुरू होती है जब बॉलिवुड की एक बड़ी शराबी एक्ट्रेस बबीता यानी की केट्रीना कैप उसके काफी नजदीक आ जाती है जिसका असर उन दोनों के रिष्टे पर पड़ता है अब सवाल यह हो जाता है कि बहुआ सिंग किसको चुने अब आपको क्या लगता है कि हम आपको पूरी कहानी ही बया कर देंगे जी नहीं जनाब उसके लिए तो आपको 21 दिसंबर का इंतिसार ही करना पड़ेगा अब अगर बात करें अंतरीक्षम 9000 के एम पीच की तो अंतरीक्षम 9000 के एम पीच एक इंडियन तेल्गु साइंस स्पेस थ्रीलर फिल्म है जिसके लेखक और निर्देशक संकल प्रेडी है फर्स फ्रेम एंटर्टेन्मेंट बैनर के अंडर बनाई गई अंतरीक्ष स्पेस साइंस फिक्षन पर बनाई गई पहली तेल्गु फिल्म है इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने वाले संकल और लावन्या त्रिफार्टी दे रही है इस फिल्म का फर्स लूप 15 अगस 2018 पर रिलीज किया गया था और टीजर 17 अक्टूबर 2018 को रिलीज किया गया था दोस्तों वहीं अदीती राव हेद्री ने इसी साल सम्मोहनम जैसी हिट तेलगु फिल्म दी है वहीं दूसरी तरफ बंदूकों की बॉच्छार के साथ केजीएफ चैप्टर फर्स रिलीज होने वाली है केजीएफ चैप्टर फर्स एक इंडियन कंणर लेंग्वेज एक्शन पीर ड्रामा फिल्म है जिसका प्लोट कोलर गोल्ड फिल्ड्स का है केजीएफ प्रशांत नील ने कलम बंद करी ह और इसका निर्देशन भी उन्होंने ही किया है और विजय किरागंदूर इस फिल्म को प्रिड्यूस कर रहे है होंबली फिल्म के बैनर तले यश और श्रीनिदी इस फिल्म में लीड रोल्स में नज़र आएंगे दोस्तो असी के दशक की ये फिल्म 1700 साल से अत्यचारियों के खिलाफ चल रही जंग पर ये फिल्म आधारित है सूत्रों के मताविक 100 करोड से उपर का बजट बताया जा रहा है दोस्तो अब बात करते हैं मारी टू की तो मारी टू बाला जी मोहन द्वारा निर्देशित भारत के तमील एक्शन कॉमेडी फिल्म है ये उनकी 2015 की फिल्म मारी की अगली कड़ी है धनुष अपनी कंपनी वंडर बार फिल्म के तहट फिल्म बनाने के अलावा मुख्य किरदार भी निभा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ साई पल्लेवी धनुष के साथ काम करती दिखाई देंगी दोस्तों अब बात करते हैं दा एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर नाम सुनते ही एक अलग सा इंटरेस्ट जगता है मन में नहीं दा एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर जैन तिलाल गाधा के सहयोग से रुद्रा प्रोडक्शन बोरा ब्रोस द्वारा प्रस्तुत एक बायोग्राफिकल पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म है फिल्म में अनुपम खेर डॉक्टर मनमोहन सिंग का किरदार में भाते नज़र आएंगे Dr. Manmohan Singh politician होने के साथ साथ एक economist भी थे और 2004 से 2014 तक United Progressive Alliance के अंडर प्राइम मिनिस्टर रह चुके थे The Accidental Prime Minister 2014 की इसी नाम से संजे बारु द्वारा लिखी हुई जीवनी पर आधारित है जिसका बजट 23 करोड का है दोस्तो इतना बड़ा क्लैश हो रहा है तो जरा सोचिए कि धमाका कितना बड़ा होगा तो दोस्तो देखते रहे हमारा चैनल Poligrad Studios और ऐसी वीडियो के लिए अरे अरे एक सेकंड रुखिये तो जनाब एक फिल्म तो रही गई और आपने भी याद दिलाना लाजमी नहीं समझा मगर कोई बात नहीं वक्त तभी भी हमारी मुठी में है तो चलिए बात कर लेते हैं उस आखरी फिल्म की जो 21 दिसंबर को इन फिल्मों के साथ रिलीज होने जा रही है वो है हॉलिवूड की Bumblebee जी हाँ Bumblebee 2018 की American Science Fiction Action फिल्म है जो की Transformer के ही किरदार Bumblebee पर आधारित है Bumblebee Transformer फ्रेंचाइजी का एक कालपनिक रोबोट सूपर हीरो केरेक्टर है ये फिल्म 2007 में आई Transformer का प्रीक्वल है जिसका निरदेशन हिया है Travis Knight ने और लिखा है Christina Hodson ने और दोस्तो हेली स्टाइनफेल्ड, जॉन सीना, जॉर्ज लेंडर बॉर्ग जी आर, जॉन ओर्टिज, जैसोन ड्रकर और पैमिला एडलोन मुख्य किरदार में नजर आएंगे तो वहीं Bumblebee की आवाज बनकर आएंगे डाइलन ओब्रियन फिर्म की शूटिंग लॉस एंजलेस और सेंट फ्रांसिसको में हुई है दोस्तो हमारे एकनॉमिकल एनलेसिस के बाद कौन से फिर्म कितना कमाएगी उसका अनुमान लगाया जा सकता है इन सब मुवीज का एक साथ रिलीज होने के बावजूद जीरो मिनिममम तीन सो करोड तक कमाएगी ही बात करें अंतरिक्षम की तो पचास से सो करोड तक का बॉक्स ओफिस कलेक्शन हो सकता है और वहीं KGF मिनिममम दो सो करोड कमा सकती है तो इस तो मारी टूब मिनिममम सो करोड तो कमा ही लेगी और वहीं The Accidental Prime Minister हो सकता है कि पचास करोड का आकड़ा भी ना पार कर पाए तो इस तो बात रही Bumble B की तो वही सबसे जादा affected मालू पर सकती है इस क्लैस से जो की पचास करोड भी क्रोस ना कर पाईगी क्योंकि जनाब घर वाले को लोग पहले सुनते हैं बाहर वाले को बाद में समझें कहीं कोई शारुक खान का फैन तो कहीं कोई नया नया बना साउथ मुवीज का दिवाना वहीं डॉक्टर मनमोहन सिंग के दस साल चुप रहने का राज और हॉलिवूड फैन्स जिनको होगा बंबल बी का बेसबरी से इंतजार और अगर आप में से कोई इन सभी को देखना चाता है और जेब में हैं धेर सारे पैसे तो बेशक सभी फिल्मों को देखने जाएए मगर अकसर लोग अपनी फैवरेट की भी फैवरेट की और खिशते हैं तो फिर कौन सी मूवी है आपकी फैवरेट की भी फैवरेट जाहिर से बात है कि 6 क्लैशेज होने के पाद प्रॉफिट डिवाइड तो होगा ही मगर ये रास तो हमें भी नहीं पता कि किस का मन किस और खिचेगा वो तो आप सभी के दिलों में दफ्न है जो की 21 दिसमबर को ही खुलेगा दोस्तो एकनॉमिक्स में बेसिक सा फंडा है कि अगर डिमांड बढ़ती है तो प्राइस बढ़ता है और अगर प्राइस बढ़ता है तो सप्लाई भी उतनी ही बढ़ जाती है तो ये जानने के लिए कि किस की डिमांड बढ़ेगी और किस की सप्लाई दोस्तो अब बात करते हैं किनों ने बनाई है ये फिल्म जीरो फिल्म को डारेक्ट किया है आनद एल्रोय ने आनद इससे पहले थोड़ी लाइफ थोड़ा मैजिक तन्नू वेट्स मन्नू सीरीज और रांजना जैसी फिल्में डारेक्ट करने के अलावा निलबटे सन्नाटा, शुबंगल साथधान, हैपी भाग जाएगी और मनमर्जियां जैसे फिल्में प्रिड्यूस भी कर चुके हैं कहने का मतलब ये है कि मीनिंगफूल कांटेंट प्रोसने के लिए जाने जाते हैं इस फिल्म को लिखा है आनंद के साथ लंबे समय से जुड़े रह चुके हिमानशु शर्मा ने हिमानशु इससे पहले आनंद के लिए तन्नु वेट्स, मन्नु सिरीज और रांशना जैसे फिल्में लिख चुके हैं उन्हें उची दिवारों बिल्डिंगों से कूटता देशी सूपरहिरो अच्छा लग रहा था लेकिन कसक थी कि ये सब अपना नहीं हैं कहीं से लिया गया है वो इसी तरह का कुछ खालिस तेसी पन्ने के साथ बनाना चाहते थे इसी समय उन्हें आइडिया आया कि क्योंने एक कहानी किसी बोने की नजर से दिखाई जाए सबसे पहले इस फिल्म के लिए सल्मान खान को अप्रोच किया गया था बात नहीं बनी तो इसे शारुक के साथ बनाने का ऐलान कर दिया गया अब बनकर तयार है और रिलीज होने की रात आक रही है शुरुवात में इसके कई नाम सामने आये थे जैसे के ट्रीना मेरी जान, बोना, बववा, बुटका, आधी-आधी लेकिन मेकर्स को लग रहा था कि ये सारे ही नाम मिसलीडिंग लग रहे है इससे लोगों को लगेगा कि ये कहानी सिर्फ शारुक के किरदार के इदगे घूम रही है जबकि फिल्म इसके ठीक उलट है इसलिए इसका नाम रखा गया जीरो सीरो के माध्यम से ये बताने की कोशिश की जाएगी परफेक्ट होना ज़रूरी नहीं है कई लोगों को उनका अधूरपन ही पूरा करता है और सब मिलाकर जीरो दो इंपरफेक्ट लोगों की परफेक्ट लव स्टोरी है दोस्तो बात करते हैं आ कब रही है दोस्तो ये फिल्म 21 दिसंबर को रिलीज हो रही है और वहीं ये तारीक बहुत ही लकी मानी जाती है बॉक्स ओफिस के हिसाब से पिछले कुछ सालों से आमिर खान ने ये तारीक हत्या कर खुब पैसे कमाए है पिछले साल सल्मान खान इसी वीक में आकर अपने करियर की सबसे बड़ी फिल्म दर्शकों से क्रिस्मस गिफ लेकर आए है ताइगर जिंदा है साम तो सुना ही होगा ये सल्मान के करियर की सबसे बड़ी फिल्म है अब इसी तारीक पर शारुक आ रहे है शारुक खान की फिल्म जीरो चर्चा में है चर्चा की सबसे बड़ी वज़े ये है कि इस फिल्म में शारुक खान ने पोने की भूमी का निबाई है इस से पहले तीनों खान में से ये काम किसी ने नहीं किया था ऐसे में जाईर है कि तक्नीकी लिहास से ये फिल्म शारुक खान के लिए चैलेंजिंग रही हैं क्योंकि उन्हें तत्मीक द्वारा ही छोटे कद में दिखाया जा रहा है कर्णड की बाववली और शारुक खान की जीरो में होने जा रहा है टककर क्या बववा कर्णड की बाववली के जीअफ को बॉक्स ऑफिस पर धूल चड़ा देगा के जीअफ क कर्णड की बाववली क्यों कहा जाता है सुपरेशार्ट साल्वान खान की वज़ा से शारुक खान की जीरो में बॉक्स ऑफिस पर क्या उच्छा लाएगा बॉलीवुड को तीन हजार करोन का फाइदा इन दोनों फिल्मों से कैसे होने जा रहा है आपका स्वागत है बॉल जार गोल्ड फिल्ड्स लंबा नाम भूल जाओ सौर्ट कट केजी अप याद रखो यह फिल्म कर्नट फिल्म दो पार्ट में आ रही है पहले पार्ट का टेलर प्रीच हुआ और यूटूब पर धुवाधार देखा जा रहा है अभी तक 96 मिलियन व्यूज हो चुके हाला कि इन व्यूज से फिल्म की आवकात नहीं आखनी चाहिए अच्छे टेलर व्यूज और अच्छी ओपनिक के बाद ठक साफ हिंदुस्तान तीसरे दिन बारभरा कर बैठ गई और केजी अप का मुकाबला टेलर व्यूज के मामले में रिकार्ट तोने वाली जीरो से रहेगा द दश्कम सेठ हैं टेलर में उसकी पैदाई से लेकर गैंगेश्टर बनने तक के सीन है डारेक्टर प्रसांत नीन के मताबिक यस ने महत्वा कांची गैंगेश्टर का रोल किया है फिल्म और उसके उत्थान और पतन की कहानी सुनाती है फिल्म के पहले भाग में उसके पैद और मालविका अविनास के खास रोल्स है इसे अब तक कि करनट की सबसे बड़ी फिल्म के रूप में देखा जा रहा है और माना भी जा रहा है अब वो बात जिसके लिए फिल्म का टेलर खास है अन्हेरे में भाविता का अहसास कराता टेलर यस का रोल अगनीपत के अमताब की याद दिलाता है यस ने दैनिक जागर अकबार से बात कही थी वो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं उनके मुताबिक पूरे भारत में पांच भासाओं में फिल्म एक ही दिर रिली जोड़ी है करनड तमेल तेलगू हिंदी और मल्यालम कुछ लोग बाव वली से इसकी 2014 में उग्रम फिल्म से डिवू किया और वॉक्स ऑफिस की खिटी तोर दी क्रिटिक्स के मुव पर फेवी गोंच चिपका दिया उसे 2014 तक के करनड सिनेमा में बेस्ट फिल्म माना गया इसलिए अगली फिल्म से इतनी उम्मीदे है और हां इसमें फ्रहान अक्तर का पैसा भ प्यारी में गई यानि फिल्म पर वाकिर भारी बेहनत की गई है यस का कहना है कि हमारा मुकाबला छेत्रिये फिल्मों या हिंदी फिल्मों से नहीं बॉल की हॉल्यूड से है फूरे भारत को एक मानते हैं तमना ने कुछ इस प्रकार का यह पहली बार है जब मैं रेट्रो गाने पर थिर्की हों इस तरह का बेहतरी अन्वो कभी नहीं रहा यह रेट्रो कैब्रे गाना है और उनका कहना है कि कर्नट फिल्म केजिएफ में रेट्रो नंबर की शूटिंग करने में बहुत मजाया तमन्ना पुराने गाने जो के नानू वालिया मीचू के री क्रियेट पर हो सकता है अईसा लोग का मानना है लेकिन मेरा मानना है कि इस से दोनों फिल्मों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि दोनों आक्टरों की ओर्डियंस अलग आलाग अलाग है वैसे तो सारुक की जीरो के आज पास कोई बॉलीवूड फिल्म नहीं है लेकिन एक कर्णट फिल्म इसे टकर देने के लिए तयार है इस फिल्म का नाम है केजियप कोलार गोल्ड फिल्ड्स इस फिल्म में कर्णट के स्टार यस दिखाई देने वाले टेलर देखकर भाविता का अंदादा लगाया जा सकता और ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि जब साउथ की कोई फिल्म रिलीज होती है तो बॉलिवुड नहीं हॉलिवुड फिल्म भी साउथ के सामने पानी कम चाय साबित होती है। हाली में रिलीज ठक साफ हिंदुस्तान जिस तरह ज़्यादा इस्प्रीन प्रलीज होने के बाद भी अपनी कमाई को लेकर जद्दो जहत कर रही है। बाववली से देश दुनिया में जम कर सुल्कियों में आए प्रभास और राणा दगुबत्ती की सांदार सफलता से प्रभावित हुए कंड़ट फिल्मों के हीरो यस भी अपनी एक धमाकेदार फिल्म केजियप के साथ आ रहे है। फिल्म की पूरी टीम का कहना है कि उनकी ये फिल्म एक अलग तरह से बाववली के अस्तर की। पूरी की फिल्मों की जहला के आइस्टाइन नजर आ रही हो तो कोई हैरत की बात नहीं है क्योंकि मैं और मेरे फिल्म के निविदेसक दोनों ही अमताब बच्चर के बहुत बड़े फैन है। मुझे हिंदी बहुत अच्छे से आती है। बस मेरे आज़ पास कोई हिंदी नहीं बोलता इसलिए आदत छूट गई है। लेकिन मुझे अमिताब के फिल्मों के तमाम डाला जमानी आद है। इन दिनों बॉल्ली बुड की कई बड़ी फिल्मों के लेकर जबर दस चर्चाए हैं। इन्ही में से एक फिल्म है सारुख खान के आने वाली फिल्म जीरो। जीरो के अब तक दो टीजर रिलीज हो चुके हैं। उन्होंने एक सवाल का जवाब देते हुए बताया कि उन्होंने फिल्म को लेकर काफी मेहनत किये। ऐसे में से तीन सो पचास करोन का आकरा पार करने में फिल्म कोई परेसाई नहीं होगी। उनका कहना है कि मुझे फिल्म बनाते वक्त काफी मजाया और मुझे भरोसा है कि ओडियन्स भी उतना ही इंजॉय करेगी। बता दें कि फिल्म का बज़ट लगवक्त 200 क्रूम माना जा रहा है। आनदियर राय के निंदेशम ने बन रही इस फिल्म में शारुक के साथ कैटना कैप और अनुष्का सर्मा मुख किरदारों में हूँ। ट्रेंट परणिदों का मानना है कि बज़ट का ज्यादा हिस्सा वो म्यूजिक, सैटलाइट्स और जिजिटर राइट्स बेश कर ही निकाल देगी। फिल्म 21 दिसंबर को रिलीज होड़ी है। तो चलिए बात आगे जाने, फिल्म से जुड़ी कुछ ऐसी ही दिल्चस्थ बाते है। फिल्म का टाइटल जीरो रखा गया है। आनुष्य राइट ने कहा कि हर इंसान में एक अधूरा पन होता है। मैं उसे सल्वेट करना चाहता हूं, मैं जीरो को सल्वेट करना चाहता हूं। इसलिए फिल्म का नाम जीरो है। जीरो फिल्म की कहानी क्या है। मेरण कर रहने वाला 38 साल का एक आदमी है। हाइट में 3.50-4 फुट के करीब। इसलिए कुवारा है और शादी के लिए परिशान हुए नाम है बाववा दिल्ली के एक मैरेज बीरो वाले के साथ साधी के लिए लगातार कनेक्शन बनाए हुए है एक बार उसे एक लड़की की फोटो दीखती है, और वो दिली आ जाता है। इस लड़की का नाम है आफिया, वो फिश्कली हेंडिकैप मानें बेकलान, चलने फिरने बाद करने में उसे परिसानी होती है। बवववा पहले उसे देख कर हिचकता है, लेकिन बाद में उसे त् फिर सीन में इंट्री होती है इंडिया की मश्रूर हिरोईन की इनका और बवा का कोई शीन होता है और सब कुछ उलच जाता है क्यों कैसे क्या ये सब हमें सिनेमा घरों में जानने को मिलेगा टेलर के लास्ट शीन में बवा कहते हुए सुना जाता है कहानियों में सुना था कि महबत में आशिक चांद तक ले आते हैं। साले को हमने ये बात स्रिस्ली ले ली। और इस दोरान स्क्रीन पर एक रॉकेट धरती छोड़कर आसमान की ओर बढ़ता हुआ दिखाई पड़ता है। इस सवा तीन मिर्ण के टेलर में हमें नाज गाने से लेकर कमेडी और लार्जर देन लाइप टाइप लव स्टोरी दिखलाई पड़ती है। फिल्म का टेलर आप देखकर इसका अंदाजा लगा सकते हैं। जीनो बनाने का आइडिया कहां से आया। बागावल आनन्द इस फिल्म का आइडिया उन्हें 2012 में रितिक रोशन के फिल्म क्रिस्ट्री को देखकर आया। उन्हें उची डिवारों, विल्डिंगों से कूता, देशी सुपर हिरो अच्छा लग रहा था। लेकिन कसक थी कि ये सब अपना नहीं है, कहीं से लिया गया है। वो इसी तरह का कुछ खालिस देशी पने के साथ बनाना चायते थे। इसी समय उन्हें आइडिया आया कि क्यों न एक कहानिक किसी बाउने की नजर से दिखाई जाया। सबसे पहले इस फिल्म के लिए सल्मान खान को अप्रो बुटका, आदिया, लेकिन मेकर्स को लग रहा था कि ये सारे नाम मिस लीडिंग लग रहे हैं। इससे लोगों को लगेगा कि ये कहानी सिर्फ सारुक के किरदार के इद्विद घूम रही है। जबकि फिल्म इसके ठीक पुलट है। इसलिए इसका नाम रखा गया हैं पर्फेक्ट होना जरूरी नहीं है, कई लोगों को उसका अधूरापन ही पुरा करता है। सब मिलाकर जीरो दो इंपर्फेक्ट लोगों की पर्फेक्ट लब स्टोरी हैं। कर्णट की बाव वली और शारुक खान की जीरो में टकर होने जा रहा है। मेरा मानना है कि कि सारुक खान की जीरो को इससे कोई नुक्सान नहीं होगा क्योंकि दोनों का अपना फैन फाइलोइंग है और दोनों के दर्सक वर अलग-अलग क्लास से आते हैं के जीव को कर्नड के बाववली के रूप में क्यों देखा जा रहा है क्योंकि इस फिल्म को बाववली के तरज बनाए गया है सल्मार खान की अपनी आउडियनस से जिससे सारुक खान को बहुत ही ज्यादा फायदा होगा क्योंकि किसी भी फिल्में सल्मान खान का होना मतलब बाक्स ओफिस कолेक्टशन में एक प्रकार से सुनामी याना लोग का मानना है इन यहां ऐनको को स्थाविते साय। फिल्म के जियएफ और शारुक खान की फिल्म जीरओ का इस बार क्लैश होने जा रहा है। दोनों फिल्म में 21 दिसंबर को सिनेमा घरों में दस्तक देने वाली हैं। ऐसे मैं फिल्म KGF से जुड़े फरान अक्तर और रितेश सिद्वानी ने इसको लेकर अपनी बात रखी फिल्म KGF के दूसरे ट्रेलर लॉंच पर फिल्म निर्माता रमश सिद्वानी ने शारूख खान की फिल्म जीरो के साथ होने वाले क्लैश को लेकर कहा कि इस फिल्म को जितनी स्क्रीन्स मिलनी चाहिए उतनी स्क्रीन्स मिल जाएंगी और भारत में धेरो स्क्रीन हैं चूंकि तेवारों का अफसर होगा जिसके चलते फिल्म को जितनी स्क्रीन्स चाहिए उतनी मिल जाएंगी हालांकि उन्होंने इस मौके पर ये भी कहा कि इस फिल्म को रजनी कांत और एक्षे कुमार की फिल्म टू पॉइंटों के बरावन स्क्रीन नहीं मिलेंगी इस मौके पर रितिय सिद्वानी ने ये भी कहा कि ये फिल्म उनके लिए एक बड़ा अपसर है जो कि दक्षर भारत में उनकी फिल्मों के द्वार खोल रही है वहीं इस मौके पर परानक्तर ने ये कहा कि इस फिल्म का कंटेंड ही दमडार है फिल्म का कंटेंड इसका युएस पी है जैसे कि एक बच्चे से उसकी माँ वचन लेती है कि वो मरते वक्त सबसे शक्ती शाली और पैसे वाला होकर मरेगा जो कि बहुत ही पावरफुल है गौर्ट अलवे की फिल्म के जीएफ में दक्षर भारत के सुपरिस्टार यश्की मुख्य भूमिका है वहीं इस फिल्म से मिस इंडिया में भाग ले चुकी श्री नेदी शेटी ने डेब्यू किया है ये फिल्म 21 दिसमबर को रिलीज होगी इस फिल्म को पांच भासों में रिलीज किया जा रहा है इस फिल्म के माध्यम से दक्षर का रुख करने वाले फराम रितेश ने ये भी कहा कि फिल्म को लेकर उनके पास सवीना टेंडन के पती अनेर्थरानी आये थे जिसके बाद उन्होंने फिल्म के कुछ भाग देखे और इसे प्रस्तुत करने का तै किया दोस्तो आज हम अपने इस नए वीजियो में बात करेंगे रिलीज हुई फिल्म के रिव्यू को लेकर मूवी को इतना पसंद क्यों किया जा रहा है और वैसे देखा जाए तो कही ना कहीं केजियेफ के रिलीज होने की वजए से जीरो के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर असर तो पड़ा है तो चलिए जानते हैं कि केजियेफ में ऐसी क्या खास बाते हैं दोस्तों मल्टिप्लेक्स के आने के बाद उस तरह की बी ग्रेट फिल्में बनना बंध हो गई जिन में बड़े स्टार्स नजर आते थे असी और नब्धे के दशक में इस तरह की फिल्में खूब बनती थी इंसानियत के दुश्मन, मर्द, गंगा जमना सरस्वती बदले की आग जैसी बी ग्रेट फिल्मों का ने केवल बजट बड़ा हुआ करता था बलकि इस पे अमिताब बच्चन और धर्मेंद्र जैसे सितारे भी नजर आते थे 2018 में आस्चर्य जनक रूप से इस तरह की फिल्में फिर देखने को मिली सल्मान खान की रेस्त्री, आमिर खान की ठक्स ओफ हिंदस्तान के बाद कोलार गोल्ड फिर्स, केजी एफ चैप्टर फर्स भी इसी श्रेणी की फिल्म है और ये करनड भाशा में बनी है, जिसे हिंदी में डब कर रिलीस किया गया है दोफ तो कहानी 1950 से 1981 के बीच की है और जहां एक तरफ खलनायकों को सोने की ख़दान हाथ लगती है तो दूसरी और राजा कृष्णापा, बेरिया और रोकी का जन्म होता है मुंबई की गलियों में रोकी पलता बढ़ता है लगभग 10 साल की उम्र में उसकी मा गरीबी के कारण दम तोर देती है लेकिन वो मरने से पहले अपने बेटे रोकी को कहती है कि तो गरीबी में भले ही पैदा हुआ हो लेकिन मरना अमीरी में मा की बात को रोकी गाड़ पान लेता है और अपराद जगत में एक बड़ा नाम बन जाता है दोस्तो रोकी एक तूफान की तरह है और यदि उसके दुश्मन आग है तो वो पैट्रोल है और उसके एक मुक्के में इतना दम है कि कि किसी को जमा दे तो वो सेक्डो फीट उचल जाए और पचीस-पचास मुस्तंडो के लिए तो वो अकेला ही काफी है पल भर में वो लाशों का धेर बिछा देता है रोकी की तारीफ सुनकर उसे बैंगलोर बुलाया जाता है और गरूडा नामत बदमाश को मारने का जिम्मा सोपा जाता है जिसकी ख़दान है बैंगलोर में रोकी उसे मारने में नाकामियाब रहता है और फिर वो कोलार जाकर उसी के घर में उसे मारने का फैसला लेता है गरूडा का अपना इतिहास है उसके पिता का बड़ा सामराज्य है जिस पर कहीं लोगों की नजर है दोस्तों निर्देशक प्रशान नील ने ही कहानी लिखी है और उन पर बाहुबली और गैंक्स ओफ वासिपूर का प्रभाव नजर आता है बाहुबली की तरह जहां गरूडा का परिवार सोने की खदान पर हक जमाने के शडियंत्र रश्ता है तो वही गैंक्स ओफ वासिपूर की तरह फिल्म का मिजाज रखा गया है कोलार में एक अलग ही दुनिया नजर आती है जहां मजदूरों पर जुल्म कर उनसे काम कराया जाता है और ये जुल्म क्यों किया जाता है इसका जवाब फिल्म में नहीं मिलता इस फिल्म में लीड रोल निभाया है यश ने यश अपनी रोमैंटिक हीरो की इमेज से बाहर निकलते हुए एक हैवी ड्यूटी एक्शन हीरो के अफ्तार में नजर आते हैं फिल्म का पहला एक घंटा रोकी की छवी को बनाने में खर्च पिया गया है और हर जगह वो मार काट मचाता रहता है सिगरेट का धुआ उडाता है और शराप गटकता रहता है स्लो मोशन में उसके कई स्टाइलिश शॉट नजर आते हैं वो स्क्रीन पर नहीं भी हो तो लोग उसकी तारीफ के कसीदे गड़ते रहते हैं निर्देशक प्रशान नील ने कहानी को सीधे तरीके से कहने के बजाए खुब घुमा फिराकर अपनी बात कही है रौकी की कहानी एक लेखक टीवी पत्रकार को सुना रहा है फिल्म कई बार फ्लैश बैक में जाती है कहानी में कहानी सुनाई जाती है क्योंकि ये फिल्म का पहला भाग है इसलिए कई बार दूसरे भाग की जलग दिखाई गई है और ये सब कुछ confusion को बढ़ाता है शायद प्रशांत ने ये जान बूच कर किया है क्योंकि पूरी फिल्म उन्होंने इसी तरह से बनाई है प्रशांत का दूसरा फोकस एक्शन पर रहा है फिल्म में हिंसा की भरमार है हर दूसरे मिनिट मार काट मचती रहती है गाजर मूली की तरह लोगों को काटा गया है हतोडा, चैन, चाकू, रॉट, तलबार, फावडा से खुन बहाने से मन नहीं भरा तो बंदूक और मशीन गन का इस्तिमाल भी किया गया है और दोस्तो एक्शन का ये ओवरडोस, कहानी, स्क्रिप्ट, एक्टिंग पर भी भारी पड़ गया है फिल्म की कलर स्कीम बेहत डार्क है ब्राउन और ब्लैक कब बहुत ज़्यादा इस्तिमाल किया गया है ज़्यादेतर शॉट्स बहुत कम लाइट में शूट किये गए हैं स्क्रीन पर ज़्यादातर समय अंधेरा चाया रहता है बहुत ज़्यादा कट्स लगाए गये है और 3-4 सेकंड से ज़्यादा एक शौट टिकता ही नहीं है वहीं कलाकारों के गैट अब भी इस तरह के हैं कि वो गंदे नज़र आते हैं तो उसो जैसे बेतर तिब लंबे बाल और दाड़ी, काले कपड़े और साथ ही साथ रात में भी आँखो पर काला चश्मा चड़ाय हुए हैं और ऐसा लगता है कि वो महीनों से नहाए ही नहीं है और ना ही उन्होंने ब्रश किया है पूरी फिल्म को रफ टफ और एक अलग ही लुग प्रशान ने दिया है निस्चित रूप से ये कुछ हटके लगता है लेकिन इसे नापसंद करने वालों की संख्या भी कम नहीं रहेगी दोस्तो फिल्म दो भाग में आएगी और अच्छी बात ये है कि पहला भाग एक कम्प्लीट फिल्म लगता है और दर्शक खुद को ठगा महसूस नहीं करते कि उन्होंने आदी ही फिल्म देखी है फिल्म को बहतरीन तरीके से शूट किया गया है और एडिटिंग टेबल पर फिल्म को लुक और टेक्स्चर दिया गया है और दोस्तों साथ ही साथ फिल्म में खूब डायलोग बाजी भी है जैसे कि If you think you are bad then I am your dad और वहीं दूसरा डायलोग है हाथ में मचली लेकर मगरमच को पकड़ने के लिए निकले लेकिन मगरमच को मचली नहीं हाथ पसंद है तो दोस्तों कुछ ऐसे ही धमाकेदा डायलोग सुनने को मिलते है larger than life किरदार में यश्च बेहत जमे है वो stylish लगे है action बढ़िया किया है और किसी hero की तरह नजर आए है तो वहीं श्रेनिदी, शेटी, सहित, अन्यक अलाकारों के लिए खास scope नहीं था KGF में acting, action, dialogue, fact, background, music जैसी सभी चीजे बहुत जादा loud है style और presentation ही इसे अलग बनाता है दोस्तों शारुक खान की film Zero सिनेमा घरों में पहुँच गई है और सिर्फ हिंदी पट्टी ही नहीं दक्षिन भारत में भी film को लेकर काफी उत्सा है मगर साउथ में Zero का सफर आसान नहीं होगा क्योंकि इस शुकरवार 21 दिसंबर तमिल, तेलगू और कंणर भाषाओं की कुछ बड़ी फिल्में रिलीज हुई है और जिनकी काफी चर्चा भी रही है Zero देश भर में 5965 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है जिन में से 4380 स्क्रीन्स भारत और 1585 ओवर्सीज के लिए एलोट की गई है आनंदेल रोय निर्देशित Zero में शारुक के साथ केट्रीना कैफ और अनुशकर शर्मा लीज रोल में थे महमत जीशान आयू फिल्म में शारुक के किरदार बहुआ सिंग के साइड की कर रोल निभा रहे हैं साथ में Zero की सबसे बड़ी टक्कर मारी टू से होने जा रही है जसमें धनुश लीज रोल में है बालाजी मोहन निर्देशित फिल्म में साई पल्लवी फिमे लीड रोल निभा रही है मारी टू को लेकर तमिल भाशी दर्शकों के बीच काफी हाइप बनी है यह 2015 में आई मारी का सीक्वल है और यह एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है और इस फिल्म में धनुश के कैरेक्टर का नाम मारी है दोस्तो साउथ में जीरो के सामने दूसरी बड़ी रिलीज के जीएफ चैप्टर वन भी है जो कणनड फिल्म है जिसे तमिल तेलगु मल्यालम और हिंदी में भी रिलीज किया गया है प्रिशानत नील निरदेशित फिल्म में यशने लीड रोल निभाया है ठ्रेलर आने के साथ ही फिल्म की काफी चर्चा रही है हिंदी भाषी दर्शकों के बीच भी केजीफ के हिंदी ट्रेलर को पसंद किया गया है KGF में तमन्ना भातिया और मौनी रोय ने आईटम सौंग्स किये हैं KGF हिंदी में 1500 स्क्रीन्स पर रिलीज की गई है जबकि कंणर तेलगू में 400, तमिल में 100 और मल्यालम में 60 स्क्रीन्स पर उतारी गई है दोस्तो हाल ही में साउथ सिनेमा की कुछ फिल्मों ने घरेलू और ओवर्सीज में बहतरीन बिजनेस किया है रश्नी कांत और रक्षे कुमार की 2.2 तमिल सिनेमा की फिल्म है जिसे हिंदी और तेलगू में भी रिलीज किया गया था ये फिल्म घरेलू बॉक्स ओफिस पर अब तक 400 करोड से अधिक का कारोबार करके दूसरी सबसे बड़ी भारतिय फिल्म बन चुकी है और वहीं सिर्फ हिंदी में फिल्म ने 180 करोड से अधिक जमा कर लिये हैं दोस्तो आज हम इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं जीरो केजीएफ और मारी टू के तीसरे दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की 21 दिसमबर 2018 को ये तीनों फिल्में एक साथ रिलीज हुई थी जिसमें से केजीएफ और मारी टू का ओपनिंग कलेक्शन बढ़िया रहा और वहीं बड़े बजट की फिल्म जीरो कुछ जादा ओपनिंग नहीं कर पाई जीरो के ट्रेलर और गाने जिस तरह सूपर हिट हुए थे लेकिन उस तरीके से फिल्म को ओपनिंग नहीं मिल पाई तो वहीं बात करें केजीएफ और मारी टू की तो बजट के हिसाब से देखा जाए तो इन दोनों फिल्मों को बढ़िया रेस्पॉंस मिल रहा है क्रिटिक्स ने भी इन्हें अच्छी रेटिंग दी है सबसे पहले बात करते हैं कंणड फिल्म केजीएफ चैप्टर फर्स्ट की जिसने अपने दमदार एक्शन और अच्छी कहानी से लोगों को एंटर्टेन तो किया साथ में अच्छी ओपनिंग भी की केजीएफ फिल्म का बजट असी करोड था इस फिल्म को प्रशान नील ने डाइलेक्ट किया था फिल्म में कंणड सुपरस्टार यश ने लीड रोल प्ले किया था फिल्म को वर्ल्ड वाइट 3000 स्क्रीन्स पर और 4 भाशाओं में रिलीज किया गया था फिल्म को मिले अच्छे reaction की वजह से इसकी screens को बढ़ा दिया गया है फिल्म ने पहले दिन करनाटका से 28 करोड, हिंदी से 4 करोड और तमिल और तेलगु से KGF ने 7 करोड का collection किया है KGF ने total 49 करोड का first day collection किया था और फिल्म को critics और public से भी बढ़िया rating मिली थी जिसका फायदा इसको दूसरे दिन भी मिला और फिल्म ने 45 करोड का कलेक्शन किया जो की अब तक का किसी कन्नड फिल्म का सबसे हाइस्ट कलेक्शन है बात करें फिल्म के थर्ड डे कलेक्शन की तो ये फिल्म आगे बढ़िया कलेक्शन करेगी वीकेंड पर संटे का फायदा भी इसे जरूर मिलेगा दोस्तो अब अगर बात करें मारी टू की तो इस फिल्म ने अपने बजट के हिसाब से अच्छी ओपनिंग दी है ये एक एक्शन फिल्म थी तमिल सूपरस्टार धनुष की इस फिल्म को बालाजी मोहन ने डायरेक्ट किया था फिल्म को 25 स्क्रीन पर रिलीज किया गया और ये फिल्म अभी सिर्फ दो ही भाशाओं में रिलीज हुई है 30 करोड के बजट वाली फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स दोनों ने अच्छी रेटिंग दी है जिसका अधर हमें ओपनिंग कलेक्शन पर देखने को मिला और इस फिल्म ने अपने पहले दिन 15 करोड का ओपनिंग कलेक्शन किया जबकि फिल्म ने अपने सेकंड डे कलेक्शन में 13 करोड बटो रहे जो कि काफी बढ़िया रहा बात करें फिल्म के वर्लड वाइड कलेक्शन की तो फिल्म ने अब तक 30 करोड का कलेक्शन कर लिया है वीकेंड में संडे का फाइदा भी इस फिल्म को मिल सकता है और अब बात करें हमारे शारुक खान की जीरो की जिसकी चर्चाओं का बाजार गरम तो था लेकिन फिल्म कुछ जादा कमाल नहीं कर पाई फिल्म से उम्मीद की जा रही थी कि ये फिल्म ओपनिंग रिकॉर्ड बनाएगी लेकिन ऐसा हुआ नहीं पब्लिक ने जीरो को अच्छा रेस्पॉंस तो दिया लेकिन क्रिटिक्स ने फिल्म को बहुत एवरेज रेटिंग दी और जिससे इसके कलेक्शन में गिरावट देखने को मिली इस फिल्म से ग्रांड ओपनिंग की उम्मीद की जा रही थी लेकिन ओपनिंग ठीक ठाक रही जीरो ने पहले दिन 20 से 25 करोड का ओपनिंग कलेक्शन किया जो की 200 करोड के बड़े बजट वाली फिल्म के लिए कुछ जादा खास नहीं है फिल्म को पबलिक ने तो अच्छी लेकिन क्रिटिक्स ने एवरेज रेटिंग दी है और जिस वज़े से इसके सेकंड डे कलेक्शन में बिल्कुल जादा उच्छाल नहीं देखने को मिला फिल्म को 5000 स्क्रीन पर रिलीस किया था जिरो ने दूसरे दिन भी 20 करोड तक का ही कलेक्शन किया जो की नौर्मल है वही बात करे film के total कलेक्शन की तो फिल्म ने वर्लड वाइड पहले दिन 58 करोड का कलेक्शन की जो की अच्छा साबित हुआ बात करें फिल्म के 3rd day collection की तो वीकेंड पर शायद इस फिल्म को Sunday और Christmas का benefit मिल जाए जिससे की फिल्म के collection में थोड़ी बढ़ोतरी तो हो जाए दोस्तो धीरे धीरे जीरो आगे बढ़ रही है और क्या वीकेंड में संडे होने की वज़े से ये फिल्म सो करोड से उपर कलेक्शन कर पाएगी या नहीं दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उन फिल्मों की जो की कल यानी की 21 दिसंबर 2018 को रिलीज हुई थी और आज हम जानेंगे उन सभी फिल्मों के रिव्यू और बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में दोस्तो 21 दिसंबर 2018 को जीरो मारी टू अंतरिक्षम 9000 की MPH केजियेफ जैसी अलग अलग जोनर की फिल्में रिलीज हुई है और इन में से कुछ फिल्में बड़े बजट की हैं तो कुछ छोटे बजट की इन में से बॉलीवुड की जीरो और कन्नट फिल्म इंडस्ट्री की केजियेफ बड़े बजट की फिल्में हैं सबसे पहले बात करते हैं बॉलिवुड के किंग खान यानि की शारुक खान की जीरो की जो 200 करोड के बजट वाली फिल्म थी। दोस्तों फिल्म ने लोगों को एंटर्टेन तो किया है और ये फिल्म लोगों को पसंद भी आई है और इसी के साथ पब्लिक इस फिल्म में शारुक खान केट्रीना कैफ और अनुश्का शर्मा की एक्टिंग की काफी तारीब कर रही है और ये फिल्म थेटर्स में लोगों क को लाने में कामियाब रही और फिल्म को आनंदेल रोय ने डायरेक्ट किया था और इसे दुनिया भर के 6000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया है फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से जादा अच्छे रिव्यूज नहीं मिले हैं लेकिन फिल्म लोगों को पसंद आ रही है और फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये है वहीं बात करें फिल्म के पहले दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो फिल्म ने इंडिया में 25 करोड का कलेक्शन किया है वहीं बात करें फिल्म के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की तो फिल्म जीरो ने पहले दिन 58 करोड का कलेक्शन किया है जो की एक रिकॉर्ड है और अभी आने वाले संडे का इस फिल्म को कितना फायदा मिलेगा अब ये तो वीकेंड के बाद ही पता चलेगा अब दोस्तों बात करते हैं कन्नड फिल्म KGF की तो फिल्म का बजट 80 करोड था और फिल्म को लोगों ने काफी अच्छा रिस्पॉंस भी दिया है फिल्म को प्रिशांत नील ने टायरिक्ट किया था कोलर गोल्ड माइन्स पर बेस्ट ये फिल्म 80 की फिल्मों की याद दिलाती है जिसमें कन्नड सूपर स्टार यानि की यश ने लीड रोल प्ले किया है और ये फिल्म अब तक की कन्नड फिल्म इंडस्ट्री की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है और अभी का फर्स पार्ट रिलीज हुआ है और इसका सीक्वल भी आना बाकी है केजिएफ को इंडिया में 2460 सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था और इस फिल्म को क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार दिये हैं ये फिल्म लोगों को भी काफी पसंद आई है केजिएफ ने इंडिया में पह जो कि डब्ड फिल्म होने की वजए से बहुत बड़ा है दोस्तों वहीं अगर बात करें तेलगू फिल्म इंडस्ट्री के सूपर स्टार धनुष की फिल्म मारी 2 ही जो कि मारी का सीक्वल है फिल्म मारी काफी हिट रही थी और इस फिल्म को बाला जी मोहन ने डायरेक्ट क हुई है जिसका असद इस फिल्म के कलेक्शन पर पड़ा है और फिल्म ने पहले दिन 41 लाग का कलेक्शन किया है जो कि एबरेज है लेकिन अभी ये सिर्फ तमिल में ही रिलीज हुई है और अभी इसका हिंदी डब्ड रिलीज होना बाकी है वहीं बात करें तेलगू फिल्म अंतरिक्षम 9000 KMPH की तो ये एक साइंस फिक्शन फिल्म थी जिसका डायरेक्शन संकल्प रेडी ने किया था इस फिल्म में तेलकू सूपरस्टार वरुनतेज लीड रोल में थे और इस फिल्म को भी लोगों का मिला जुला रेस्पॉंस मिला है फिल्म को भी आट लाग का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया है जो की काफी बढ़िया है अंतरिक्षम फिल्म का कॉंसेप्ट लोगों को पसंद आया है लेकिन फिल्म पर एक साथ चार फिल्में रिलीज होने से असर पड़ा है लेकिन इसकी भी हिंदी डब वर्जन रिलीज होना अभी बाक अई मुम तो गई थी ना चुब दूशे मिले थे आपकी बज़े से टिकेट बदल गई पता है मेरी अवर हावर तुम्हारे वज़े से मैंने जीरो देख लिए और मैं भी आपको बहुत बड़ा थैंक्यू बोलना चाहता हूं कि आपकी बज़े से मैं जीरो देखने वाला मैंने SRK कीतिनी बड़िया मोवी देखे हैं मैं SRK का मैं खुद बहुत बड़ा फैन हूं लेकिन SRK के बाद अगर मैं किसी का फैन हूं तो YES का फैन हूं भाई मैं बहुत बड़ा YES ने क्या acting किया फार डाला यार घजर मजा आ गया वैसे क्या खासता है Zero बता हो जेरो मैं खा अगर की चीज देखने को मिलिया और मुवी में यार एक सच बात बताओ शायत यश ने जो भी acting करे होगे मैंने मुवी नहीं नहीं देखी लेकिन अगर कमपारिसन किया जाए तो जिस सरीके से SRK के अगर गुसा है वो शायत यश ने गुस पाता है अगुस पाता है अगुस अगर कर दोना अलग अलग बाते हैं लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सारुफान बॉना बना और यस गुंदा एंटी हरो ताइप लंबी लंबी दाड़ी बड़े बड़े बाव लोग जब हाप में बंदूग लेके तूट ता है ना सीटिया बसकिया बाई लोग पागल है इस अगर को दिख लेकर आप लेकिर बलकुल वा लोग तो पागल हो इतनी ज़ादा होड़ी करें और पता है सबसे ज़्यादा समस्पेंस वलासीं तो वही आज रॉकेट का था और जब रॉकेट डूडा ना याज सबका मन पुश हो लिया आपके बॉर आपको चला गों न यार देखनी पड़ेगी लेकिन KJF एक दिल लूटिया मेरा देखने जीरो चले गई पता इस फेंस कुल हुआ हुआ है तुमारा? क्या था जीरो मेरा तुम्हे बता दो ना पर स्टोरी बता दो मुझे स्टोरी मत बदा कुछ मेल में चीज बताओ जिसे मैं खुश हो जाओ ताकि मनमें पड़ा मलालना रहे कि मैं जीरो नहीं रिख पाया अच्छा ये बताओ सबसे जादा इस चीज को जाने के मैं सबसे परदे तुम्हारा वाई वाला सस्पेंस को उती है तो केटिना कैफ के सांथ क्या था? क्या सिनता शारुक खान क और रिका का? कै्त्रीना कैफ कोई जोड़ी ऐसा नहीं था की उसे के सथ जोड़ी बने था हां अभी दैए अभी दया अभी था इसमोवी में वो उनके वाल्पिन का रोल अधा कर रहे थे मतलब शावुफान से गटना कैफ सेट नहीं थी फिल में? थोड़े टाइम के लिए, जादा नहीं, अभी ते और के बात. और अनुष्का शेमा? मतलब को बता गूं की, मतलब के ट्रीना के आपका रोड इसमे ऐसा था, बहुत बड़ी सूपरस्टार दिखाई गई अभीता कुमारी, मतलब उसका थोड़ा मेंटली अंदर से अधूरी अधूरी सी रहते ही को बहुत जादा. तो उसे पूरा अभेद हो ने किया? पूरा अभेद हो ने किया, बहसा भी नहीं बहुत सकती. अच्छा यह बता, अनुष्का शर्मा का क्या सीन था? अनुष्का शर्मा एक साइंटिस्त है. वो किसके साथ सेट है? अच्छा में को नाम याद मी आरहा बढ़ तुम्हें स्रीडेट्स देखी तुम्हें वाइड लाइस पोटोग्रफर था. क्या नहीं था? अर्मादवर. बिल्कोई. मैं को नाम याद मी आरहा था उने के साथ. मुझा शारुखां के साथ कौन सेट था? यार शारुखां के साथ कोई भी से पीता नहीं अनुष्का नहीं केत्रीना. केत्रीना अपनी अलग सुपस्कार्ट थी. मैं को बता दू कि SRK पागल था Babita Kumar के लिए, चागा था था. थोड़े टाइम के लिए उनकी के मिस्ट्री आई थी लेकर इसना बड़ा भी नहीं. यह उसे शादी हो जाया और को चैता कुछ सीन नहीं था. हाँ, लेकिन अनुषका शर्मा की शादी आर माधुन के साथ हुए और वो दोनों ही साइंटिस है. और इतनी बड़ी जो स्टार कास्टर्स में अभी एक दीपिगा, मैंने क्या नाम है? और इतनी बड़ी स्टार कास्टर्स में दीपिगा कादू कौन भी है. शी देवी, काजो, रानी मुखर जी, अल्या भट, यह क्या रदेते हैं? तुम्हें मुवे पैले से देख रखी है क्या? ने ने पढ़ा पढ़ा पहीं पर, मुझे बताया गया था. अच्छा मेरी बात सना, बवीता कुमारी इसमें एक बहुत बड़ी सुकर्स्टार का रोल अधा कर देख लेगा है. तो अवेसी बात है जहां Bollywood का नाम आएगा, वहां एक Bollywood अप्रस के साथ, बागी Bollywood साथरेवी तो दिखाएंगे ना यार. उसमें दिपिका, श्रीदेवी, आलिया भठ और करिश्मा कपूर को भी रिखाया गया है. और वो तब क्याम रोल इसमें एक वो कॉंसा इंसान है, जो हमेशा क्या नाम है, कई फिल्मों के दोस्तों का रोल भी आता किया है. जिशान आयूब. जिशान आयूब, उसका क्या सीमना था, उसको मुझे जाने का बहुत है. तो आपने देखाएंगी, वो जादा जर जाना ही दोस्ती के रोल के लिए जाता है. जाएंगे अम ग्रांजना उठाएंगे और भी बहुत सारी मूवीज. तो ऐसमेस का उतम्मला अच्छा दोस्त वनाख में. बल्कुल. वो अमेशा से अच्छा दोस्ता किर्दारी मीवाद है, इस बाद भी भी बहुत अच्छा दोस्ता किर्दारी मिवाद है. जानिकी जीरो देख मी पड़ेगी. वैसे, आपका क्या खाल है, जीरो, कितना कर पाएगी? All over India, no all over India, all over world, कितना कर पाएगी? यार, 20-25 करोर 20-25 करोर, बस 200 करोर लगागे 20-25 करोर जादा बोलो मत अपना बताओ, KGF किया देखा है, मेको भी तो कुछ बताओ KGF का पहली आत्मदाव इसमें Yes है, Kandar का सुपरस्टार है वो जब से आया है अपने आपने आपने इक अलग चीज है, पहली बाद, उसके अपोजिटर Shrinidhi Shetty क्या क्यूट लंकिया और इन सबसे बड़ी बाद, उसमें Mohani Roy Kao क्या गली लडी मजा आगा देखे मुझे चीज पूछनी है, क्या? तुमने अभी बोला Shrinidhi Shetty, मुझे सबता हूँ, ट्विलर देखे क्या लगा था? यश्क क्या अपोजट महनी रॉय है ने ने, महनी रॉय का समें आइटम सोंग है, लेकिन आइटम सोंगी कजब का है गली-गली उसमें इक ही आइटम सोंग है उसमें यह एक ही आइटम सोंग है, लेकिन और भी गाले है, लेकिन यह गाना जाता है मेरा सुस्पेंस तोड़ रही है तुमने यार, मुझे लागा और मुझे टोगी वह यश्क है ने ने, सुस्पेंस तो भी है जब किया रहा मैं, उसके डायलोग, ओफ यह जब डायलोग बोल दाए ना तो एक अंदर से फिलिंगा आती है कि यार, कुछ इसा बनना चीह है लोगों के लिए कुछ ऐसा करना चीहे क्योंकि उसमें वह लोगों की सेवा करते है दिखाया रहा है मेरे केजीयव को लेकिए बाट से दाउट है मेरे केजीयव को लेके बुरों को लापता है क्या बताओ मुझे जब मेरे रेलर देखाना मुझे यार यार शे निगटेब रोल गर शेना ना इसका रोल इस का इसे अजिलागी एसा के शक्हाती इंडियो टाइब कपन्दब अच्छी लोगों की नरता है बुरूँ तो खात्मा करता है या पर इसने सुरो तो उसने बोला वाइन बोला था प्री रड़ कि जब छोटा बक्चा बोलता है मुझे दुन्या चाहिए हाँ तो वो उसकी मान नहीं कहा था ना कि तुझे लोगों के साथ चलना है लोगों के आगे कढ़ा रहन मैं ऐसा रा इसने अधर गाम के अधिदा करते हूँ मोग बाह बली का सेकंड़ पार्ट कव आएगा एक ही दिन में जो मुवी देखके निकल रहा है वो यही कह रहा है कि इसका second part second chapter कब आएगा यार वो किसमत की बात है हाँ किसमत की नहीं में माल जियों कि chapter 2 आएगा जिएरो का बन पाएगा नहीं बढ़ क्या पता बन जाए हो भी तकता है जीरो का बन तो नहीं मनेगा कि इसका बन जाएगा कि अगर कोई मुवी बहुत जादा आगे नहीं कलती है अच्छा नाम का माली तो इसका second part लो डिमांड करते है कि हाँ आना चाहिए हमारी जंता डिमांड करती हाँ आना चाहिए हाँ यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन KGF का second part आएगा यह तो अभीज़ित है हाँ हो मैं आपकी बात मान रही है तो आपने budget पूछा था मेरी मुवी का क्या पेच्छा है मेरी budget से आपकी कहा है इसमें इसका budget 80 crore है लेकिन हो सकता है कि यह शारू खान के बारावाट पहले दिन में इतना ना कमा पाएगा लेकिन कमाईगी अच्छा अपने 80 crore के साथ से और हो सकता है कि यह लेकिना मुवी देखोगी ना 80 crore में 800 crore का रुमाखा है वो सकते 800 crore ना कमाईग पर 800 crore यह सा रुमाखा है मैं आपकी बात समाज रही है आप बोल रो की 80 crore में 80 crore खच्छा है से कुसी चीज पे पुराना इंडिया दिखाने के लिए और इसके action scenes पे जब आप देखोगी ना आप खुद समझ मा जाएगा ना आप जीरो को बडाता होगी ना KGF को मैं बूरा तो मैं बोल ही नहीं हुआ बात यह है बोलो तो क्या बोल रही है अब आप मुझे बोल्रूर का बजट लगाए भीके मान रही हूं लेकिन कि VFX इतने हाई लेविल के नहीं होंगे शायर क्योंकि किसी कुपूर्ना दिखाना है आज VFX में सारा काम सरा रहा है अब आखरी में बात ही है मेडम कि मैं तो Zero देखने जा रहा हुआ लेकिन कंदी से KGF देखाया लेकिन कंदी से KGF देखाया लेकिन अब ही अच्छा बोल र क्या जीरो का बन पार्ट बनना चाहिए तो क्या लगता है फोड़ा मुवी देखो दिमाग रड़ाओ और कमिट बॉक्स से बातिसाओ और मुझे बताओ क्या लगता है जीरो का से कि बनेगा दोस्तो 21 दिसंबर 2018 फिल्मी दुनिया के लिए बहुत खास दिन था क्योंकि एक तरफ फिल्म इंडस्ट्री के सूपरस्टार शारुख खान यानि की बादशाह खान की फिल्म जीरो रिलीज हुई तो दूसरी तरफ साउथ इंडस्ट्री के सूपरस्टार धनुष की फिल्म मारी 2 बॉक्स ओफिस पर तहल का मचाने के लिए आई और वही कन्नड के एक और सूपरस्टार यश की फिल्म के जीएफ ने बॉक्स ओफिस पर दस्तक दी और जिसे कन्नड की बाहुबली के नाम से जाना जा रहा है इन तीनों फिल्मों के एक दिन रिलीज होने से फिल्म उध्योग को नुकसान के साथ साथ फाइदा भी हुआ क्योंकि इस बार आडियंस के पास अच्छी खासी चॉयस थी कि वो किस प्रकार की फिल्म का चुनाव करें जहां शारुक खान की फिल्म एक रोमांटिक फिल्म के साथ साथ है फुल ड्रामा फिल्म है तो वहीं KGF एक एक्षन फिल्म है और वहीं मारी टू एक मसालेदार फिल्म है लेकिन जिसमें शोशल एलिमेंट्स का तड़का लगाया गया है और इन तीनों फिल्मों के रिलीज होने से फिल्म इंडस्ट्री को करीब 300 करोड का फाइदा हुआ है क्योंकि इन तीनों फिल्मों के सेटलाइट राइट्स और म्यूजिक राइट्स इन सारी चीजों को मिला कर करीब फिल्म इंडिस्ट्री को 300 करोड का फाइदा हो रहा है और 21 दिसंबर को एक ही दिल रिलीज होने पर करीब 100 करोड का फाइदा हुआ अगर नुकसान की बात की जाए तो नुकसान इस संधर्म में हुआ कि हर स्टार की ओडियंस बट गई और ओडियंस बटने से तीनों फिल्मों को नुकसान हुआ है हालांकि ये पहला दिन रहा इसलिए ये निस्चित तोर पर नहीं कह सकते तीनों फिल्मों को कितने कितने करोड का नुकसान होगा अगर अब बात करें जीरो की तो Zero ने रिलीज से पहले ही फिल्म का आधा दाम निकाल लिया था जी हाँ और Zero का कुल फर्स डे कलेक्शन देखा जाए तो Zero के खाते में करीब 230 करोड के आसपास गया है और इससे ये कहा जा सकता है कि Zero फिल्म का टोटल बजट पहले दिन ही निकल चुका है और फिल्म का सूपरिट होना तो निस्टित है क्योंकि Zero ने इंडिया और देश विदेश को मिला कर 58 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया है और अगर वहीं बात की जाए साउत के बाहुबली यानि केजिये की तो उसने पहले दिन 15 करोड का बिजनिस किया है दोस्तों वहीं मारी टू अगर कुल मिला कर देखा जाए तो फिल्म ने 2 से 3 करोड का कलेक्शन किया है और अगर इन कलेक्शन के आकडों को आधार बना कर बात की जाए तो शनिवार को छुटी होने की वजए से तीनों फिल्मों के बॉक्स ओफिस पर उच्छाल देखा जा सकता है और माउथ पब्लिसिटी का फाइदा भी मिल सकता है अगर दूसरे दिन के कलेक्शन की बात की जाए तो 0 करीब 30 करोड का बिजनिस कर सकती है और वहीं KGF करीब 20 करोड के आसपास पहुँच सकती है और दोस्तों वहीं मारी 2 भी करीब 5 करोड के आसपास पहुँच सकती है तो जब भी 2 फिल्मे या 3 फिल्मे एक साथ रिलीज होती है तो अक्सर देखा गया है कि जब बड़े बैनर की और बड़े स्टार की फिल्मे होती है तो उनके बॉक्स ओफिस कलेक्शन में ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ता और दोस्तों वहीं अगर एक उधारन के तौर पर देखा जाए सन्य दियोर और आमिर खान को तो इन दोनों ने काफी लंबे समय तक एक ही दिन अपनी फिल्में रिलीज की है और इसके बावजूद इनकी फिल्में हिट भी साबिक हुई है और सबसे बड़ा उधारन तो उस समय का है जब गदर और लगान रिलीज हुई और दोनों फिल्मों ने रिकोर्ड तोर बिजनिस किया और वही हम आपको बताना चाहेंगे कि शारुख खान के साथ ये पहली बार नहीं हो रहा है कि दूसरे स्टार की फिल्में उनकी फिल्मों से टकराई है तो एक तरह से ये कहा जा सकता है कि वो इसके आदी हो चुके है क्योंकि शारुख खान एक बहुत बड़े सूपरस्टार है और इन सब चीजों से उनके स्टारडम पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला है अब चाहे कननड का सूपरस्टार आए या फिर साउट का सूपरस्टार और ये सब इनके सामने एक प्रकार से बच्चे ही तो है वो कहते हैं ना कि बाप बाप ही होता है दोस्तों वहीं KGF और मारी 2 के रिलीज होने से जीरो के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर थोड़ा बहुत तो असर पड़ा है क्योंकि KGF और मारी 2 में जो स्टार हैं उनकी खुद की फैन फॉलोइंग है और दोस्तों अगर बात करें KGF के सूपरस्टार यश्की तो आज की यूथ में उनकी एक अच्छी खासी पकड़ है और वैसे भी KGF की तुलना अमिताब बच्चन की दीवार से की गई है और इस फिल्म की कहानी में वैसा फील लाने के लिए फिल्म के कथानक में और फिल्म के सिनेमेटोग्राफी में उस लेवल का हर एलिमेंट्स डाला गया है जिससे की फिल्म में एक न्यू फ्लेवर नजर आए और इसलिए KGF के रिव्यू के आधार पर कहा जा सकता है कि ये फिल्म फ्लॉक्बस्टर हिट साबित होगी दोस्तो मारी 2 के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है वो भी एक स्लो पोईजन है और इन फिल्मों की तरह वो भी धीरे धीरे अपनी पकड बना ही लेगी क्योंकि धनुश का अपना फेन फॉलोइंग है और दोस्तो ये भी कहा जा सकता है कि मारी 2 और KGF की टकर से सीधा जीरो को फायदा होगा क्योंकि यश और धनुष दोनों की ही fan following south में जादा है लेकिन हमारे बहुआ भी इन एक्टरों से पीछे नहीं है इसलिए सारे आकडों के आधार पर ये कहा जा सकता है कि सीधा फायदा शारुक खान की फिल्म जीरो को होगा और दोस्तो वहीं जीरो फिल्म को लेकर फिल्म क्रिटिक्स इसलिए नर्वस हैं क्योंकि S.R.K के जितने चाहने वाले हैं उतने ही दुश्मन भी है क्योंकि सोशल मीडिया पर शारुक को ट्रॉल भी किया है और इसलिए उनके शुप चिंतकों में एक तरह से भैफैल गया है कि कहीं शारुक की जीरो फ्लोप न हो जाए लेकिन ऐसा होगा नहीं S.R.K की जीरो फ्लोप होगी नहीं और जल्द ही बॉक्स ओफिस पर अपनी पकड़ भी बना लेगी Zero Film के हीरो शारुक खान का स्टार्डम किसी भी सूपरस्टार से कम नहीं है और इसलिए कहा जा सकता है कि बाहुबली और टाइगर जिंदा है की तरह Zero Film भी जल्द ही बॉक्स ओफिस पर स्पीड पकड़ेगी जिस प्रकार से बाहुबली टू ने स्पीड पकड़ी थी क्योंकि Zero की कहानी में जो बहुआ सिंग है वो एक आम इंसान को रिप्रेजेंट करता है इसलिए Zero Film बहुत जल्द ही हिंदुस्तान की जनता के दिलों में रच और बस जाएगी और दोस्तों ये भी सच है कि शारुक खान की Zero Film पर अनुश्क की शादी का फर्ख थोड़ा बहुत तो पड़ा है क्योंकि हमारा फिल्म इंडस्ट्री आज भी पुरुश्वादी मानसिक्ता का प्रतीग है जहां पर मेल एक्टर तो शादी कर लेते हैं लेकिन फीमेल एक्टरिस जैसे ही शादी करती हैं उनकर स्टारडम गिर जाता है जो की एक प्रकार से हिरोईन के साथ विक्टिमाइजेशन होता है और एक लंबे समय से होता आ रहा है और आज भी जारी है लेकिन दोस्तों ये जो कथित पुरुश प्रधान समाज है हमारे देश का कि कभ शिक्षित होगा और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि हमारा देश झतक शिक्षित नहीं हो सकता जब तक की हमारे देश की प्रतिएक नारी शिक्षित नहीं होगी और अगर हो जायेगी तो वो खुद अपने आप में इतना शक्षम होगी कि अपने अधिकारों को लेकर बोल सके और उनके लिए लड़ सके क्योंकि film industry जो कि हमारे समाज के एक आईने के रूप में देखी जाती है अगर वहाँ पर नारियों के साथ victimization हो सकता है तो किसी भी छेतर में हो सकता है जो कि एक दम गलत है और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि शादी करने के बाद भी जिस प्रकास से पुरुष film industry में जमे रहते हैं हिरोईनों को भी जमे रहना चाहिए और तभी इस industry का मिथख खटेगा और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मोसमी चटरजी मात्र एक ऐसी हिरोईन है जो शादी के बाद industry में आई और पुरुषों को भी तीछे शोर दिया 21 दिसंबर 2018 एक बहुत ही एहम दिन है फैंस के लिए क्योंकि इस दिन दो रोमांचक फिलमें रिलीज होने वाली हैं पहली बॉलिवुड के बाशा किंग खान की जीरो और दूसरी कंणड एक्टर यश की KGF चैप्टर 1 नमश्कार दोस्तों मैं हूँ गरिमा सिंग और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिवॡ राद स्टोडियोज की एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आईए मालूम करते हैं कि इन दोनों फिल्मों के एक ही दिन रिलीज होने पर भारत के हर एक शक्स पर क्या असर पड़ेगा फिर चाहे वो किंग खान हो या फिर कंड़ सूपरस्टार यश या फिर आप लोग पर जी हाँ यानी की वो लोग जिनके इक्तियार के बिना फिल्म इंडस्ट्री का पर भी नहीं हिल सकता तो उस्तों जीरो और केजी एफ के एक ही दिन रिलीज होने पर भारतिय फिल्म उध्योग को कितने करोड का फायदा होगा ऐसे कई सारे सवाल जहन में आते हैं और जहां तक कि देखा जाए अगर एक दिन में एक ही फिल्म रिलीज हो तो भारतिय फिल्म उध्योग को एक फिल्म से जितना फायदा होता है उससे जादा दो फिल्म में रिलीज होने पर होगा और जाहिर सी बात है कि अगर दो बिग बैनर फिल्म साथ में रिलीज हो रही है तो फायदा तो बेशक्स जादा ही होगा एक तरफ Zero Red Chili's Entertainment की प्रोडक्शन है तो दूसरी तरफ KGF Chapter 1 रितेश शिडवानी और फरान अक्तर की Excellent Entertainment की है वहीं दोनों मुवीज के Combine Collection की बात की जाए तो एक हजार करोर का मुनाफ़ा तो हो ही सकता है मगर मुद्दे की बात तो ये है कि कौन से फिल्म कितना कमाएगी अगर शारुक खान की पिछली फिल्मों की बात की जाए तो कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई है और उनकी कमाई भी इतनी बहतरी नहीं हुई है पिछली फिल्मे कुछ जादा खास ना जाने की वज़े से इस पार फैंस को S.R.K. की जीरो से बेहद उम्मीदे हैं वहीं दूसरी और यस जो की कंड़ सुपरस्टार है और साउथ में बेहद प्रचलिद भी और उनका काम इशनी फिल्मों में लाजवाद साबित भी हुआ है तो उनके फैंस को भी केजी एफ का बेसबरी से इंतजार है बलकि अब तो आलम ये है कि नॉर्थ इंडिया में भी लोगों को KFC का ट्रेलर बेहद पसंद आया है और कहीं ऐसा नहों कि SRK की तरफ आती हुई हवाएं यश की KGF की तरफ अपना रुख मोड लें बेशक की लोगों को Zero का उतनी ही शिदत से इंतजार है मगर कहीं न कहीं KGF का ट्रेलर Zero के ट्रेलर पर भारी बढ़ता नज़र आ रहा है और इन सबसे बचने के लिए Zero का जोर सोर से प्रोमोशन हो रहा है और नई नई तरकीबे निकाली जा रही है जैसे की अभी हाल ही में Making of Song मेरा नाम तू यूटूब पर लॉंच हुआ सूत्रों के मताबिक KGF पांच अलग-अलग languages में release होगी जिसमें एक language हिंदी भी होगी अब संजीदगी यहीं आकर दस्तक दे देती है कि अगर फिल्म हिंदी में भी release होगी तो audience किस हिसाब से बढ़ जाएगी KGF का Zero के साथ clash होने पर Zero पर असर तो जरूर पड़ेगा उसमें तो कोई शक नहीं है मगर वहीं दूसरी तरफ रिते शिदवानी का कहना है कि उन्हें नहीं लगता कि यह एक clash है या फिर कोई जंग है किसी space के लिए उनका मानना है कि space बहुत है रही बात 21 दिसंबर को release करने की तो उसका एक ही कारण है कि उस दिन South India का एक khas festival है ये film South की चार लेंग्वेज में release होने वाली है और बेशक हिंदी में भी उनका कहना है कि North India मार्किट में उतना नहीं जाना जितना की Zero का मकसद है Excellent Entertainment जो कि Rock on 2 रहीस फुक्रे सिरीज गोर जैसे फिल्मों के लिए जानी जाती है इस पार कंणड फिल्म KGF के साथ आ रही है रिते शिद्वानी का कहना है कि फिल्म ने language barriers को तोड़ दिया है और इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है बाहु बली KGF जो की एक period drama है cooler gold fields पर आधारित है जहां तक की फिल्म आपको emotionally connect करती है तो language का barrier तो रहे ही नहीं जाता दोस्तो KGF फरशान नील ने कलम बंद करी है और इसका निर्देशन भी उन्होंने ही किया है और दोस्तों विजय की रागन डूर इस फिल्म को produce कर रहे है यश और स्रीनिधी लीड रोल में नजर आएंगे बात की जाए जीरो की तो वो एक romantic drama है जिसको लिखा है हिमांच शर्मा ने और निर्देशन किया है आनन देल्रोय ने दोस्तों इस फिल्म को produce किया है Color Yellow Production and Red Chili's Entertainment ने Star Cast में हैं शारुक खान, अनुश्का शर्मा और केट्रीना कैफ दोस्तों वहीं Zero का बजट 200 करोड से उपर का है तो वही KGF का 100 करोड से उपर का अब सवाल ये है कि क्या शारुक खान फिर से किंग खान बन पाएंगे जंगल में लेकिन शहर तो एक ही होता है और किंग्टम में किंग भी एक ही किंग खान ने पूरी जान लगा दी है Zero के लिए और ये बात जाहिर भी होती है जहां स्ल्मान खान इश्कबाजी सोंग में स्पेशल एपिरैणस में दिखाइ दिये है जहां तक कि बात की जाए सल्मान खान की तो जहां वो पहुंच जाते हैं वहां तो फिल्म का फ्लॉप होना नामुम्किन ही है